आज मैं आपसे एक बहुत महतुपूर्ण विशय पर बात करना चाहता हूँ समवाद करना चाहता हूँ और वो विशय है दुनिया को भारत की देन विश्व को भारत की देन भारत ने अब तक दुनिया को क्या क्या दिया है भारत के द्वारा दुनिया में क्या-क्या आया है ग्यान के इस तर पर हमने दुनिया को क्या दिया है नीतियों के इस तर पर हमने दुनिया को क्या दिया है व्यवस्थाओं के इस तर पर हमने दुनिया को क्या दिया है ऐसे कुछ विश्यों पर मैं आज आज आप से बात करूँगा बहुत सारी रोचक जानकरियां आपके सामने प्रस्तुत करने की कोशिश करूँगा कई जानकरियां आपके सामने ऐसी आएंगी जो आपने पहले सुनी नहीं होगी किसी ने आपको बताया नहीं होगा चर्चा भी शायद आपके बीच में नहीं हुई होगी मेरी आपसे एक विनम्र प्रार्थना है वो ये कि आज जो जानकारियां आपको ऐसी लगें कि आपने पहले कभी नहीं सुना या पहले कभी उसके बारे में नहीं जाना किसी ने आपको उसके बारे में नहीं बताया तो इन जानकारियों को आप यहां से लोटने के बाद अधिक से अधिक लोगों को बताएं ताकि उनका अग्यान इस माध्यम से हम दूर कर सकें जो भारत स्वाभिमान का माध्यम है मैं सबसे पहले बात शुरू करना चाहता हूँ आज के व्याक्यान में वो यहां से कि हम सभी विद्यार्थी रहे हैं और अपने जीवन में पढ़ाई करके निकले सबीने प्राथमिक इस तर पर माध्यमिक इस तर पर फिर उच्शे कक्षाओं के इस तर पर काफी कुछ पढ़ा लिखा है लेकिन हमारे मन में बच्पन से जो एक बात गुसाई जाती है बिठाई जाती है या पढ़ाई जाती है वो ये कि दुनिया में भारत सबसे जादा पिछड़ा हुआ देश रहा फिर पढ़ाया जाता है बताया जाता है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा गरीब देश भारत रहा फिर बताया और पढ़ाया जाता है कि दुनिया को कभी कुछ भारत ने नहीं दिया भारत को दुनिया के देशों ने बहुत कुछ दिया हमको बताया और पढ़ाया जाता है कि अगर अंग्रेज नहीं आते तो इस भारत में कुछ नहीं होता अंग्रेज नहीं आते तो सिक्षा नहीं होती अंग्रेज नहीं आते तो विग्यान नहीं आता अंग्रेज नहीं आते तो तक्निकी नहीं आती अंग्रेज नहीं आते तो रेल नहीं आती अंग्रेज नहीं आते तो हवाई जाज नहीं होता ऐसी ऐसी बाते हम बच्पन से पढ़ते आते हैं सुनते आते हैं और आपस में चर्चाएं भी करते रहते हैं और मुझे सबसे ज़्यादा दुख और दुर्भाग की इस बात का लगता है कि हमारे अध्यापक हमको ये सब पढ़ाते है गुरू हमारे जो आज के बरतमान में हैं अब गुरू तो कम हो गए हैं सिक्षक जादा रह गए हैं तो बरतमान में जो हमारे सिक्षक हैं अध्यापक हैं वही हमको ये सब पढ़ाते हैं और बताते हैं इस तरीके से कि दिवांक में घुसा देते हैं फिर उसका निकलना मुश्किल हो जाता है आपने एक मनोविज्ञान की बात सुनी होगी दुनिया में बार-बार कही जाती है कि एक जूट को जब बार-बार बोला जाता है बार-बार बोला जाता है तो थोड़े दिन वो जूट सुनते सुनते सच लगने लगता तो भारत के बारे में पिछले कम से कम ढ़ाई तीन सो वर्षों से एक जूट पूरी दुनिया में बोला जा रहा है कि भारत एक गरीब देश, भारत एक पिछडा देश, भारत एक अवेग्यानिक देश, भारत एक ऐसा देश जहां विग्यान नहीं, जहां तक्नीकी नहीं, जहां गणित नहीं, जहां बहुतिक शास्त्र नहीं, जहां रसाइन शास्त्र नहीं, कुछ भी नहीं भारत एक ऐसा देश जो हर समय दूसरों पर निर्भर भारत एक ऐसा देश जो हमेशा परावलंबी भारत एक ऐसा देश जिसकी अपनी सब्विता और संस्कृती में गौरव करने लाइक कुछ नहीं और जो कुछ गौरव करने लाइक है वो पाखंड है जो कुछ गर्व गर्व करने लायक है वो अवेग्यानिक है उसका कोई वेग्यानिक आधार नहीं उसका कोई तारिकिक आधार नहीं इसी तरह की बातें पढ़तें पढ़तें सुनतें हम सब बड़े हुए और हमारे सिक्षकों को जब हम ये प्रशन करते हैं कि आप ये सब हमें क्यों पढ़ाते हैं तो कहते हैं हम को किसी ने ऐसे ही पढ़ाया है तो हम तुम को पढ़ाते हैं तो हमारे सिक्षकों के जो सिक्षक रहे हैं उन्होंने भी ऐसे ही पढ़ाया है और मुझे इस बात की सबसे ज़्यादा कोफ्त तब होती है कि एक साधारण आदमी भारत के बारे में जब ये कहता है कि हमारे पास ग्यान नहीं, हमारे पास तक्नी की नहीं, हमारे पास विग्यान नहीं, हमारे पास अर्थशास्त्र नहीं, धन नहीं, कुछ नहीं हम तो हमेशा से पिछड़े गरीब देश हैं तो सामन ये आदमी की बात को तो छमा किया जा सकता है लेकिन जब भारत का प्रधान मंत्री ये कहने लगे तो दिल को बहुत चोट पहुचती है हमारे देश के कई प्रधान मंत्रियों के मुझ से मैंने ये सुना कि भारत हमेशा से गरीब देश है तकनीकी यहां नहीं रही, विग्यान यहां नहीं रही, सिक्षा यहां नहीं रही जो कुछ भी हमारे पास है, वो सब अंग्रेजों की देन है भारत के बारे में सारी दुनिया में हमारे प्रधान मंतरियों ने बोला है सपेरों का देश, लुटेरों का देश, अंधेरे का देश, ठगों का देश, डकैतों का देश इस तरह की बातें सारी दुनिया में भारत के बारे में प्रचारित हुए है गडरियों का देश, ऐसे ऐसे बात हमारे देश के बारे में दुनिया के लोगों के सामने आए है उन्वर्सिटी में दिया जब उनको डॉक्टरेट की मानद उपादी दी जा रही थी और उन्होंने यही कहा कि हम अंग्रेजों के बहुत आभारी है जो अंग्रेज भारत में नहीं आते तो हमको तो ना विज्ञान पता था ना तक्नीकी पता थी ना हमारी सिख्षा व्यवस व्यवस्था होती ना हमारे पास कोई करशी व्यवस्था होती ना हमारे पास डाक्तार विभाग होता ना रेलवे विभाग होता वगयरा वगयरा लंबा भाशन हमारे प्रधान मंतरी ने ऑक्सफोर्ड में दिया चालीस मिनट तक वो यह गुडगान करते रहे कि नहीं आते तो हम तो आज भी अंधेरे में डूबे ही रहते अब यह जो वरतमान प्रधान मंत्री का बयान है वैसा ही बयान हमारे प्रथम प्रधान मंत्री ने भी कई बार हमारी संसद में दिया अपनी संसद में कहा भारत के प्रथम प्रदान मंत्री ने कि अगर अंग्रेजों का भारत के साथ संयोग नहीं होता तो भारत तो हमेशा अंदकार और अंधेरों में डूबा हुआ देश ही रहता इसलिए भारत को विकास कराना है तो अंग्रेजों जैसा बनाना है भारत को आगे बढ़ाना है तो अंग्रेजों के रास्ते पे ही चलके उसको ले जाना है तकरीबन इसी तरह की बातें भारत के बिविन्न प्रधान मंत्री कहते रहे शर्म और अफसोस हमारे देश के लोगों को देते रहे दो या तीन प्रधान मंत्रियों को छोड़ दिया जाए तो लगबग सभी प्रधान मंत्री इसी मानसिकता के रहे इस देश में पिछले 63 वर्शों एक प्रधान मंत्री थे जिनको भारत की परंपराओं पर बहुत गर्व होता था संस्कृती सब्विता पर बहुत गर्व होता था उनका नाम था श्री लाल बहादुर शास्त्री तो जब वो पहली बार प्रधान मंत्री बने तो उन्होंने एक बहुत बड़ा फैसला लिया था इस देश में जो सामन रूप से किसी प्रधान मंत्री के साहस में नहीं होता फैसला उनका ये था कि अमरीका से लाल रंग का गेहू आता था भारत में जिसको अमरीका में जानवर बेनी खाते वो गेहू हमें खिलाया जाता था श्री शास्त्री जी ने फैसला लिया कि ये गेहू हमें खाना मनजूर नहीं है क्योंकि अपमान जनक तरीके से आता है और रदी है, सबसे खराब है और वो गेहूं उन्होंने अमेरिका से लेना बंद कर दिया था उस समय गेहूं का उत्पादन बहुत कम था और उन्होंने इतना बड़ा साहस दिखाया कि हम विदेशों से गेहूं नहीं खाएंगे और नहीं लाएंगे तो कई लोगों ने उनको समझाया कि शास्त्री जी अगर ये गेहूं हम नहीं खाएंगे तो भूके मर जाएंगे तो इतना कड़ा बयान उन्होंने दिया था कि हमको भूके मरना मनजूर है लेकिन अपमान जनक शर्तों पर घटिया गेहूं खाना मनजूर दी जब ये बात चल रही थी चर्चा चल रही थी तो संसद में भहेंग कर बहस हुई थी शास्त्री जी के प्रधान मंत्री बनने के बाद जब गेहूं का आयात उन्होंने बन किया अमेरिका से तो संसद में बड़ी बहस हुई थी और कई संसदों ने शास्त्री जी को ये कहा कि अगर ये अमेरिका और यूरोप के देश न होते तो हम तो कहीं के न रहते तो शास्त्री जी ने फिर एक कड़ी बात कही थी कि अमेरिका और यूरोप के पास ऐसा कुछ नहीं है जो वो भारत को दे सके हमारे पास ही है जो हम उन्हें दे सकते है ये बड़ी बात उन्होंने उस समय कही थी इसी तरह एक और प्रधान मंतरी हुए थे इस देश में उनका नहम था श्री मुरार जी देसाई वो भी बहुत भरे हुए थे कूट कूट कर भारती संस्कृती सब्बेता की बातों से और वो कहा करते थे कि दुनिया में सबसे ज्यादा ग्यान अगर किसी देश के पास है तो वो भारत के पास है ये हमारा दुर्भा 550 को हम इस थापित करने में पीछे रह गए इसी तरह के एक प्रधानमंत्री और हुए है इस देश में वो बहुत कम समय के लिए रहे चंदरशेकर चार महीने रहे लेकिन वो भी ये कहा करते थे कि यूनान की सबसे पुरानी सब्विताओं से पुरानी सब्विता हमारी रही है यूरोप के पास जो कुछ भी तकनी की और विग्यान रहा है उससे पहले हमने वो तकनी की और विग्यान हासिल किया है इसलिए हमें विदेशियों से कुछ लेने की जरूरत नहीं है जरूरत पड़ेगी तो उनको कुछ दे देंगे लेने लाइक हमारे लिए उनके पास कुछ है नहीं तो ऐसी बाते कहने वाले दो तीन प्रधान मंत्रियों को छोड़कर लगबग सभी प्रधान मंत्री इस मानसिक्ता के हुए कि भारत के पास कभी कुछ नहीं रहा हमने कभी कुछ दुनिया को दिया नहीं हमने हमेशा दूसरों के सामने हाथ पसार कर भीक मांगी है चाहे ग्यान की हो, चाहे पैसे की हो, चाहे तकनीक की हो जो भी हैं हम दूसरों से लेकर अपने को आगे बढ़ाते रहे ये बहुत बड़ा ब्रहम है, ये बहुत बड़ा मित है ये भ्रहम जितनी जल्दी तूटे इस देश का उतना ही देश के लिए बहतर है इस द्रश्टी से मैं आज आपके सामने कुछ ऐसे तथे प्रस्तुत करना चाहता हूँ जो हमारे इस भ्रहम को पूरी तरह से तोड़ देंगे और आज के बाद हम में गर्व होगा ये कहते हुए कि भारत के पास ही सब कुछ है वो ग्यान के स्तर पर हो व्यवस्था के स्तर पर हो नीतियों के स्तर पर हो किसी भी स्तर पर हो मैं शुरू आत करता हूँ भारत ने दुनिया को क्या दिया सबसे पहली जो बात हम दुनिया के सामने कह सकते हैं बड़े गर्व से गौर्व से और सारी दुनिया ने अभी उसको स्वीकार करना भी शुरू कर दिया है पिछले दस बारे वर्षों से खास कर जब से कंप्यूटर आया तब से दुनिया ने कुछ बास्तविकताओं को स्वीकार कर लिया उन में से एक बास्तविकता को जो दुनिया ने स्वीकार किया है वो ये कि सबसे पहली भाशा और सबसे पहली लिपी दुनिया को दी है तो वो भारत में दी है लिपी आप समझते हैं जिसमें भाषा लिखी जाती है और भाषा तो आप जानते हैं तो दुनिया की सबसे पहली भाषा और सबसे पहली लिपी जिसको लिख कर हम व्यक्त कर सकते हैं वो भारत में ही दुनिया को दी है भाशा हमारी जो सबसे पहली दुनिया में गई है वो संस्कृत है और लिपी जो हमारी दुनिया में सबसे पहली गई है वो देवनागरी है लेकिन भारत में कई ऐसे इतिहासकार हुए है जिनका ये कहना है कि देवनागरी लिपी से भी पहले एक लिपी हमने दुनिया को दी है जो आज लुप्त हो गई है हमारी लापरवाही के कारण और वो लिपी ब्राम्मी लिपी रही है ब्राम्मी लिपी के बारे में सारी दुनिया के वैग्यानिकों ने एक बात जो स्वीकार की है वो ये है कि ब्रहम्मी लिपी उतनी ही पुरानी है जितना पुराना भारत है और भारत के पुराने होने के बारे में प्रम पुजनी स्वामी जी के मूँसे अभी आपने सुना एक अरब 96 करोण माने लगबग दो अरब साल पहले का ये पुरा हमारा ब्रहमांड है प्रकरती है जिसमें भारत बस्ता है लगबग उतनी ही पुरानी ब्रहम्मी लिपी मानी जाते है अब समस्या उत्पन ये हो गई है कि इतनी पुरानी ब्रहम्मी लिपी को पढ़ने वाले और समझने वाले वैग्यानिकों की संख्या अभी नहीं है बहुत बहुत थोड़े वैग्यानिक रहे हैं जो लिपी वैग्यानिक माने जाते हैं जो वो भाशा को पढ़कर उसका अर्थ समझा सकते हैं तो ब्रहमी लिपी हमारी सबसे पुरानी लिपी है जो दुनिया के देशों को हमने दी और दुनिया के लिपी वेग्यानिक ये मानते हैं कि लिखना अगर दुनिया में सिखाया है किसी देश ने तो वो भारत ने ही सिखाया है क्योंकि भारत के पहले लिखने की कला किसी भी देश को नहीं आती थी भारत ने लिखना सिखाया क्योंकि लिपी का आविश्कार सबसे पहले भारत में हुआ जब आपके पास लिपी होती है तब ही आप लिख सकते हैं पढ़ना और बोलना तो थोड़ा आसान होता है लेकिन लिखना थोड़ा कठिन माना जाता है वो लिपी के प्रभाव से ही होता है तो सबसे पहले लिपी हमारी तो सबसे पहले लिखना हमारे यहां शुरू हुआ और वो लिखना फिर हमारे यहां से चीन में गया चीन ने हमसे लिखना सीखा चीन के जो लिपी वेग्यानिक हुए हैं जो पिछले हजारों साल का अध्यन कर रहे हैं वो इमानदारी से इस बात को स्वीकार करते है कि चीन के वेग्यानिक चीन के रिशी मुनी भारत आए उन्होंने लिपियों का अध्यन किया अध्यन करके चीन में वापस गए और वहां जाकर फिर उन्होंने अपनी लिपियों का अविश्कार किया तो लिखना भारत ने सिखाया पूरी दुनिया को और अगर भाषा आपने दी है पूरी दुनिया को तो दूसरी बात भी कही जा सकती है कि बोलना भी हमने ही सिखाया पूरी दुनिया को लिपी से लिखना आता है, भाशा से बोलना आता है भाशा हमारी सबसे पुरानी Sanskrit जो सारी दुनिया में हमने दिये दुनिया की जो विशिष्ट भाशाएं मानी जाती है अंग्रेजी को छोड़ कर जैसे जर्मन है, जैसे फ्रेंच है जैसे डच है जैसे इटेलियन है जैसे पोर्चुगीज है जैसे स्पैनिश है जैसे रशियन है जैसे डैनिश है दुनिया में विशिष्ट भाषाओं में ये मानी जाती है अंग्रेजी को छोड़कर अंग्रेजी विशिश भाषाओं में नहीं मानी जाती अंग्रेजी सामन भाषाओं में गिंती होती है क्योंकि अंग्रेजी दूसरों की नकल है और जो दूसरी भाषाओं है वो मूल भाषाओं मानी जाती है तो जो मूल भाशाएं मानी जाती हैं पूरी दुनिया में जर्मन हो, फ्रेंच हो, डच हो, इटेलियन हो, रशियन हो, फिर स्पैनिश हो, पोर्चुगीज हो, ये सभी मूल भाशाओं के मूल वेग्यानिक, जो अध्यन करते रहते हैं वो ये कहते हैं, कि हमारी सभी भाशाए संस्कृत से लिकले जर्मनी में तो ये बात बिलकुल गहराई तक सुईकार की जा चुकी है कि जर्मन भाषा संस्कृत की देन है और जर्मनी के लोग अपने आपको बड़े गर्व से ये कहते हैं कि हम आ रहे हैं माने हम भारतवासियों के ही जैसे हैं हमारे वन्शज भारतवासी रहे हैं जर्मनी की जो हवाई जहाज की सेवा है न उनकी सबसे बड़ी हवाई सेवा उसका नाम है लुफ्थ हंसा जब लुफ्थ हंसा के बारे में किसी जर्मन को मैंने पूछा कि ये लुफ्त हंसा क्या शब्द है जर्मनी का शब्द है जर्मन का शब्द है वो वैग्यानिक मुझे हिरानी से देखने लगा कहने लगा ये जर्मन का शब्द नहीं है ये संस्कृत का शब्द है मैं पूछा क्या है तो उसने का लुप्त हंस उसमें से बना लिया लुप्त हंसा लुप्त माने खतम हो गए विलीन हो गए और हंस जानते हैं एक बहुत विशेश किसम का पक्षी जो आज दुनिया में हमें दिखाई नहीं देता एक जमाने में सबसे ज़्यादा ये हंस भारत में ही हुआ करते थे तो उन्हें नेका भारत के संस्कृत में से हमने ये निकाला है लुप्त हंसा हंस जो लुप्त हो गए उनके नाम पर हमारी पूरी एरलाइन चलती है जिसको लुफ्त हंसा कहते है पहली बार मुझे पता चला कि जर्मनी की सरकार का संस्कृत के प्रती इतना प्रेम है कि उन्होंने अपनी एरलाइन का नाम ही भारत के शब्दों से बना लिया और आज जर्मनी में सिक्षा में विश्व विद्याले के इस तरकी सिक्षा में संस्कृत की पढ़ाई पर और संस्कृत के शास्त्रों की पढ़ाई पर सबसे ज़्यादा पैसा खर्च हो रहा है और जर्मनी दुनिया का भारत के बाहर का पहला देश है जिसने अपनी एक युनिवर्सिटी एक विश्व विद्याले संस्कृत साहित्य के लिए समर्पित किया हुआ है और जर्मनी दुनिया का वो पहला देश है जिसने भारत के बाहर भारत की विद्या को सीखने और सिखाने की परमपरा शुरू किये हमारे जो महर्शी चरक हुए जिनोंने चिकित साव व्यवस्था का सबसे पहला से दांत और सारी विद्याएं दुनिया को सिखाई चरक उनके नाम पर जर्मनी की सरकार ने विभाग बनाया है उसका नाम ही है चरको लौजी चरक रिशी के नाम पर चरक लिया और लौजी उसमें उन्होंने लगा दिया अंग्रेजी का तो चरको लौजी विभाग उनका है मने चिकित सा विभाग जर्मनी की सरकार सबसे ज़्या जो खोज है उस पर खर्चा कर रहे हैं अंग्रेजी में उसको हम कहते हैं इंडोलाजी इंडोलाजी का माने होता है भारतिय विद्या है तो भारतिय विद्याओं पर भारत के बाहर सबसे ज़्यादा शोध अगर हो रही है तो जर्मनी में और जर्मन वेग्यानिकों से जब हम पूछते हैं कि ये सब आप क्यों कर रहे हैं तो कहते हैं वो संस्कृत का कारण है चुकि संस्कृत सबसे पुरानी भाषा है सबसे पहली भाषा है इसलिए सबसे पुराना और सबसे पहला ग्यान भी इसी में है और उग्यान हमें सीखना है ताकि हम हमारे देश को आगे बढ़ा सके तो सबसे पहली भाषा और सबसे पहली लिपी हमने दुनिया को दी अब संस्कृत के बारे में दो तीन महत्तु की बाते हैं जो सारी दुनिया के वेग्यानिक कहते हैं वो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ संस्कृत के बारे में सबसे अच्छी बात जो आज कही जा रही है वो ये कि कम्प्यूटर को चलाने के लिए जिस भाषा का सबसे अच्छा उप्योग हो सकता है वो यही भाषा है संस्कृत कमप्योटर चलाने के लिए आप जानते हैं कुछ सिब्धान तताय किये जाते है उनको अंग्रेजी में अलगौर्दिम्स कहते हैं जो अलगौर्दिम्स सबसे अच्छी बनी है आज तक पूरी दुनिया में वो संस्कृत में ही बनी अंग्रेजी में नहीं बनी आपको सुनकर हिरानी होगी दुनिया में कम्प्यूटर चलाने वाली सबसे अच्छी अलगौर्दिम बेस्ट इंडा वर्ड पूरी दुनिया में सबसे अच्छी अलगौर्दिम वो संस्कृत में तैयार होई है और थोड़े दिन में संस्कृत की वो अलगॉर्दिम सारी दुनिया पे च्छा जाने वाली है सब वेग्यानिक इस बात को सुईकार कर रहे हैं कारण जानते हैं क्या वो कहते हैं कि इस भाषा में दो चीजें बहुत महत्तुकी है जो दूसरी भाषाओं में नहीं मिलती पहली भाषा की जो विशेष्टा है संस्कृत की वो ये कि इसका जो व्याकरण है वो एकदम पक्का है इतना पक्का है कि लाखों करोडों वर्ष पहले किसी रिशी मुनी ने जो व्याकरण में कह दिया है वो 21 भी शतावदी में भी उतना ही सच है जो लाखों करोडों वर्ष पहले महरशी पाननी के जो सूत्र है हजारों वर्ष पुराने है और हजारों वर्ष पुराने महरशी पाननी के सूत्रों में एक कॉमा एक फुल स्टॉप को भी बदलने की जरूरत आज तक किसी को नहीं लगती ये इस भाषा की सबसे बड़ी विशिष्टा है दुनिया की बाकी सबी भाषाओं में बदलाओ होते हैं समय के साथ बदलाओ होते हैं और व्याकरण काफी कुछ बदलता रहता है लेकिन संस्कृत दुनिया की अकेली और एकदम विशिष्ट भाषा है जिसका व्याकरण महरशी पाननी से लेकर आज 21 वी शताबदी तक एकदम पक्का है और शायद अगले लाखों करोडों वर्ष तक उतना ही पक्का रहेगा जिसमें कोई भूल चूक होने की दूर दूर तक संभावना ने ये भाषा की सबसे बड़ी विशेष्टा होती है और इसलिए फ्रांसीसियों ने अपनी जो भाषा बनाई फ्रेंच उसको संस्कृत का आधार दिया जर्मन लोगों ने जो अपनी भाषा बनाई जर्मन उसको संस्कृत का आधार दिया आपका भी French भाषा को या जर्मन भाषा को पढ़ने की कोशिश करेंगे तो वो बिल्कुल वैसी की वैसी है जैसे Sanskrit होती है Sanskrit में धातुरूप होते हैं, शब्दूरूप होते हैं French में भी ऐसे ही होता है और मैंने गिनना शुरू किया तो फ्रेंच, जर्मन, डैनेश और बहुत सारी भाशाओं की गिंती करते करते चप्पन ऐसी भाशाओं हैं, जिनके शब्द रूप, धात रूप, लगबग संस्कृत जैसे हैं, बहुत मामूली सा अंतर है उनके, और वो मामूली सा अंतर भी क्यों रखा गया, जब उन लोग के कुछ अंतर छोड़ रखा है, शायद वो अंतर भी थोड़े दिन में खतम हो सकता है, दूसरी सबसे बड़ी बात है, जो सारी दुनिया के वेग्यानिक अब सुईकार करते हैं, कि भारत की अकेली विशिष्ट भाशा संस्कृत है, जिसके पास शब्दों का सबसे बड़ भाशा जिसको हम अंग्रेजी कहते हैं, या रशियन कहते हैं, या जर्मन कहते हैं, या फ्रेंच कहते हैं, या डच, पोर्चुगीज, स्पैनिश कहते हैं, जिन को कहा जाता है, या चाइनीज कहते हैं, इन सब भाशाओं से हजारों गुना ज़्यादा शब्द संस्कृत मे महर्शी पानिनी ने संस्कृत का ग्रामर जब तै किया उस समय से लेकर और आज तक अगर संस्कृत के इस्तेमाल किये गए शब्दों की गड़ना की जाए कि कितने संस्कृत शब्द भाशा के इस तर पर इस्तेमाल हुए है और लोगों के बीच में वो आए है शास्त्र के माध्यम से, साहित के माध्यम से, बोलचाल के माध्यम से तो संस्कृत भाशा में अब तक जिन शब्दों का इस्तेमाल हो चुका है और भविश्य में और होगा एक सो दो अरब 78 करोड 50 लाक शब्दों का इस्तेमाल अब तक संस्कृत भाशा में हो चुका है एक सो दो अरब 78 करोड 50 लाक इतने शब्दों का इस्तेमाल महर्शी पानिनी के समय से लेकर और अबी तक हो चुका है और संस्कृत के विद्वान कहते हैं कि अगर आज से अगले 100-200 साल की बात हम करें और इसी तरह से संस्कृत में काम चलता रहे तो इतने ही शब्दों का और इस्तेमाल अगले 100-200 वर्शों में हो चुका होगा जब संस्कृत कम्प्यूटर की भाषा हो जाएगी थोड़े दिन में चुकि दुनिया की सबसे अच्छी अल्गॉर्दिम संस्कृत में तैयार हुई है और सामनी कम्प्यूटर की भाषा में संस्कृत आने लगेगी तो विग्यानिकों का कहना है कि एक सो दो अरव अठतर करोड पचास लाग जो शब्द अब तक इस्तेमाल हुए है इतने ही शब्द और इस्तेमाल हो चुके होंगे अगले सौ से देल सो दो सो वर्षों में माने दुनिया में किसी भाषा में इतना बड़ा शब्द भंडार होने की दूर दूर तक शमता नहीं है जो संस्कृत में और संस्कृत भाषा के जो वेग्यानिक हैं जानकारें वो ये कहते हैं अनंत शब्द भंडार ये एक सा दो अरव अरव अठतर करोड पचास लाग तो वो गिंती है जो अब तक इस्तेमाल हुए शब्द है जो भविश में इस्तेमाल होने वाले शब्द हैं उनकी गिंती हम नहीं कर सकते है इसलिए कहा जाता है कि अनंत शब्द भंडार है दुनिया में किसी भाषा में इतना बड़ा शब्द भंडार नहीं कोई व्यक्ति अगर लगकर इमानदारी से तीन वर्ष करे काम तो संस्कृत भाषा का ये पूरा व्याकरण सीख सकता है और इतना बड़ा शब्द भंडार उसके कोश में आ सकता हमारे परमपूज रिशी महरशी पाणनी ने जो लिखा है अश्रा ध्याई उसको तीन वर्ष में पढ़कर कोई व्यक्ति बड़ा पंडित हो सकता है मैं और एक गहरी तीसरी बात कहना चाहता हूं संस्कृत के वारे में जो दुनिया के सारे वेग्यानिक कहते हैं कि सबसे बड़ी बात सबसे कम शब्दों में कहने की शमता अगर दुनिया की किसी भाषा में है तो वो संस्कृत सबसे बड़ी बात एक वाक्य हो सकता है बहुत बड़ा अगर हम पेज के लाइन के हिसाब से देखे हैं तो बहुत सारे वाकिया ऐसे हो सकते हैं जो चौथाई पेज के हों, एक तिहाई पेज के हों, आदे पेज के हों, संस्कृत की ताकत इतनी बड़ी है कि उनको सबसे कम शब्दों में कह सकती है, और पूरी बात उसमें आ सकती है, एक बात भी उसमें छूटे बिना, तो ये ती से गुडगान अगर मैं करता रहूं, तो पूरा व्याख्यानी संस्कृत भाषा पे हो जाएगा, इसलिए मैंने संकेत के रूप में आप से कहा, कि दुनिया को सबसे पहली भाषा और सबसे पहली लिपी हमने दी, तो संस्कृत भाषा के रूप में दी, और ब्रहमी लिपी के रूप में दी और बाद में देवनागरी लिपी सारी दुनिया में स्थापित हुई बहुत सारे वेग्यानिक इस बात के लिए आजकल चर्चाएं कर रहे हैं सारी दुनिया की भाशाओं का जगडा मिटा दें आपको मालूम है भाशाओं के आधार पे बहुत जगड़े होते हैं दुनिया में ये देश उससे लड़ रहा है वो उससे लड़ रहा भारत में भी जगड़े हो रहा है कि ये इलाका हमारा है वो इलाका इनका है वो भाषा के आधार पर और प्रांतों की रचना भी हमारे देश में भाषावार आधार पर हो गई है और वो सबसे बड़ी गलती हो गई है तो भाषा के आधार पर दुनिया में बहुत जगडे है लेकिन कई वेग्यानिक मुझे ये कहते रहते है कि सारे जđड़े मिट सकते है अगर सब भाशाओं की लिपी देवनागरी हो जाए तो सारी दुन्या के भाशाओं की जऑड़े मिट सकते हैं हमारी भारत में कन्नड है, तमिल है, तेलगू है मलियालम है उडिया है बांगला है आसामी है मराठी है गुजराती है और दुनिया में फ्रेंच है जर्मन है डच है फिर स्पैनिश है फिर पोचुगीज है ऐसी बीसियों पचासियों सेकड़ों भाशाओं को देवनागरी में लिखना शुरू कर दिया जाए तो सारे जगड़े मिट सकते हैं एक बार मैंने कुछ विद्वानों से ये पूछा कि क्या देवनागरी में ये ताकत है कि सब भाशाओं का समावेश कर सके लिकित रूप में उन्हों का देवनागरी में ही ताकत है और किसी लिपी में ये ताकत ही नहीं है पूरी दुनिया में जो सब भाषाओं को वो समाविष्ट कर सके अपने आप इस समय हमारे देश में मराठी भाषा देवनागरी में ही लिखी जाती है हिंदी तो देवनागरी में लिखी ही जाती है नेपाली भाषा देवनागरी में संस्कुत तो लिखी जाती है दुनिया की बहुत सारी भाषा है और भारत में चलने वाली बहुत सारी भाषा है अगर एक साथ देवनागरी में लिखी जाना शुरू हो जाए तो ये ताकत ये छमता एक लिपी में है दुनिया की दूसरी किसी लिपी में नहीं है इसका हमें गर्व है, गौरव है, अभिमान है कि सारी दुनिया को हमने ऐसी लिपी दी है जो सबसे आदा वैज्यानिक है और भाशा ऐसी दी है जो सबसे प्राचीन है और सबसे आदा वैज्यानिक है मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूँ चुकि संस्कृत सबसे समरुद्ध भाषा है तो इस भाषा में लिखा गया साहित भी सबसे जादा समरुद्ध ही होगा जब भाषा समरुद्ध होती है तो भाषा का साहित भी समरुद्ध होता है तो संस्कृत भाशा में जितना साहित लिखा गया है पूरी दुनिया में, शायद ही किसी भाशा में लिखा गया है। फिर आप बोलेंगे दिखाई तो नहीं देता, ये दिखाई नहीं देता वो हमारी लापरवाही का नतीजा है। और हमसे कई सारी बड़ी भूले हुई है, उन में से एक बड़ी भूल ये हुई है, कि अपने साहित्य को बचा कर हम नहीं रख सके पिछले हजार वर्षों। हमारे साहित्य का बहुत नुकसान हुआ है पिछले हजार वर्षों। आपको शायद ये जानकर हैरानी होगी कि विदेशी लुटेरों ने जब से भारत में आना शुरू किया तो भारत की संपत्य को ही नहीं लूटा, यहां के साहित्य को भी लूटा, क्योंकि ग्यान उसमें भरा पड़ा है। तो हमसे साहित्य की साज समहल नहीं हो पाई पिछले हजार वर्षों में वो काफी कुछ लुट गया। और कई विदेशी आकरांता तो ऐसे आये जिनोंने हमारे साहित्य को जला दिया। आपने सुना है तक्षिला की कहानी। भारत की सबसे बड़ी पुस्तकाले की कितनी दुरवस्ता हुई थी कि उसको जला दिया गया था। और तक्षिला की पुस्तकों को जला देने के बाद की कहानी ये है कि छे महीने तक विदेशी आकरांताउं ने उन किताबों के पन्नों को जला जला कर अपना पानी गरम किया था इतना बड़ा हमारा ग्यान का भंडार था तक्षिला विश्विद्याले जो छे महीने तक जलता रहा था छे महीने तक जलता रहे कलपना करिये लाखों करोणों पेज रहे होंगे जो छे महीने तक जले होंगे तो कई विदेशी आकरंता और लुटेरे ऐसे आए कि उन्होंने हमारा साहित नश्ट किया कई विदेशी आकरांता और लुटेरे ऐसे आए जिनोंने हमारा साहित लूट लिया और कई आकरांता और विदेशी ऐसे आए जिनोंने हमारे साहित में तोड मरोड करके उसको ऐसा प्रस्तुत कर दिया कि वो हमको सबसे ज़्यादा खराब दिखता है जैसे वेदों की बात करें हमारे जो मूल वेद हैं ना वो भारत में अभी हम ढूनने निकलें तो मुश्किल से मिलते हैं जब भी कहीं भारत में वेद की कोई प्रतलिपी मिलती है और उसके बारे में छानबिन की जाती है तो पता चला वो मैकस मूलर रचित है भारत के बारे में जो कुछ मिल गया उसको ग्यान वो उसने लिख दिया वेदों को उसने पढ़ा पूरी रूची से संस्कृत सीखी उसके लिए लेकिन बहुत सारी चीज़े उसको समझ में नहीं आई वेदों में तो उसको अपने तरीके से लिख मारा और आज हमें वो दिख चेड़ चाड़ कर दी ग्यान के बंडार के साथ चेड़ चाड़ कर दी अगर हमारे मूल गरंत वेदों को हम देखें और मैक्समूलर रचित वेदों को देखें या हमारे मूल दूसरे शास्त्रों को देखें अब जैसे मैं एक उधारण देता हूँ जो हमारी मूल मनु इस मूल मनु इसमरती है उसको हम पढ़ें और अंग्रेजों द्वारा तयार की गई मनु इसमरती को पढ़ें दोनों में जमीन आसमान का अंतर मूल मनु इसमरती में जो बात कहीं नहीं है अंग्रेजों द्वारा रचित मनु इसमरती में वो ही बाते हैं याग्यवलक सहिता में नियाए सिध्धान्त के वारे में जो बाते हैं मूल गरंतों में अंग्रेजों ने एक याग्यवलक सहिता तयार की उसमें बिल्कुल उल्टा लखवा दिया तो हमारे शास्त्रों की कई तरीके से तोड मरोड हुई एक तो जलाया गया लूटा गया और उसके बाद जो साहित विदेशियों के हाथ में पढ़ गया उसमें अपना दिमाख लगाकर खुराफातें बहुत की हैं उन्हें बहुत कुछ मिलावट कर दिया और वो मिलावटी चीजों को आज कोट किया जाता है सारी दुनिया में जैसे वेदों मेंसे कहीं से वाके निकाल कर ये कोट कर देते हैं उपनिश्दों मेंसे निकाल के कोट कर देते हैं कि भारतवासी मास खाते थे, गाय का मास खाते थे ऐसे कुटेशन हमारे यां दे दिये जाते है और वेदों का कोई सूत्र या कोई श्लोक या उपनिशदों का कोई सूत्र या श्लोक उसके नीचे लिख दिया जाता वो सम्मिलावट है, बाहर के लोगों द्वारा जोड़ा गया छेपक है और उसकी व्याख्या भी गलत है तो हमारे देश में जो ग्यान भंडार हमारे पास बहुत बड़ा रहा संस्क्रिप के आधार पर इसमें बहुत नुक्सान हो गया ग्यान हमारे यहां दुनिया में सबसे ज़्यादा रहा है क्योंकि भारत जो नाम है ना वो एक रूप में ग्यान का ही हिस्सा है भा माने होता है ग्यान और रत माने होता है लगा हुआ ग्यान में रत, ग्यान में लगा हुआ देश ही है भारत तो हमसे ज़्यादा ग्यान शाहिदी किसी के पास होगा लेकिन वो ग्यान में पिछले 1500 वर्षों में बहुत कमी आई या तो वो लुटा, या तो विदेशियों दोरा जलाया गया या तो उसमें उन्होंने अपने छेपक जोड़ दिये, मिलावट कर दी और वो हमारे सामने प्रस्तुत हो गया ये आज हम सब भारतवासियों के लिए बहुत बड़ी चुनोती का काम है बहुत बड़े शोध का काम है कि जो हमारे मूल शास्त रहे हैं, मूल हमारे ग्रंत रहे हैं और जो मूल ग्यान की बाते रही हैं उनको पुनर खोज करके देश के सामने प्रस्तुत किया जाए ताकि ये जो मिलावट वाला हिस्सा है ये दूर हो सके और हमको शुद्ध ग्यान मिल सके चेले और चेलियां तो हमारे दादा दादी ही थे नाना नानी ही थे वो ऐसे ही डाल पकाते हैं अब उस डाल को पकने में थोड़ा समय लगता था तो डाल को पकने में तो समय लगना ही चाहिए क्योंकि आज का जो भौतिक बिग्यान कहरा है ना हजारों साल हमारे रिशी मौनी वो कह गए हमारे रिशी मौनीओं ने ये कहा महरशी भारत दौाज का एक सूत्र है वो ये कहते है कि जो वस्तू खेत में जितनी देर में पकती है वो भोजन में भी उतनी देर में ही पकेगी अब ध्यान दीजेगा दाल खेत में सबसे ज़्यादा देर में पकती है आपको मालूम है अरेर की डाल पकने में तो छे महीना लग जाता है कोई कोई डालें पकने में आठ महीना लग जाता है तो खेत में जो डालें देर में पकती है घरों में भी वो देर में पकेंगी ये महरशी बारत वाज कह गए हजारों साल पहले यूरोप के वैग्यानिख अब उसको सुईकार कर रहे हैं कि हाँ बात तो यह सही है डाल तो देर में पके तभी पॉस्टिक्ता दे सकती है और पॉस्टिक्ता के शात-सात सुआध भी वो तभी देती है जब धीमी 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 आज पर पके हमने वो जल्दी के चक्कर में कुकर लेके दस मिनट में दाल पक जानी चाहिए उसको खाना शुरू किया है और ये जोडों का दर्द फोकट में अपने शरीर में लेना शुरू कर दिया डाइबिटीज ले लिया है, अर्थराइटिस ले लिया है मारे हमें पोशकता मिन नहीं रही है खाने की क्योंकि महर्शी बागवट के सूत्र का पालन ही नहीं कर रहे हम तो वो कहते हैं कि खाने बनाते समय पवन का इस पर शूरी का प्रकाश बहुत जरूरी है यूरोप के वग्यानिक अब पहुँचे है मैंने ये बात थोड़ी विस्तार से इसलिए कही कि ऐसे सैक्डों हजारों सूत्र है जिनको यूरोप के वग्यानिक अब सिद्ध कर पा रहे है और हमारे रिशी मुनी हजारों साल पहले के एक और सूत्र याद आता है तो आपको बतातो हमारे ये जो रिशी मुनियों के शास्त्र है न गरंथ है बागवट जी का है अस्टांग इरद्यम अस्टांग संगरहम या कोई दूसरा गरंथ पढ़ेंगे तो उसमें एक अभ्यास होता ध्या होता स्वस्त व्रत उसमें एक सूत्र है उशा पान का सुबह सुबह उठके पानी पीने का परम पुझने स्वामी जी भी आपको बताते रहे इस पर जापान में सबसे ज़्यादा रिसर्च होई है आप हैरान हो जाएंगे जापान यों ने अर्बों डॉलर इस पे बहा दिया एक सूत्र पर शोद करा है पिछले 40 साल सबेरे उठकर पानी पीना हमारे रिशिमुनी हजारों साल पहले फोकट में बता गए सबेरे उठके पानी पियो और हम पीते भी रहे और उसके फाइदे हमको होते रहे अब वो फाइदे हमको हजारों साल पहले मालुम है सुबह उटकर पानी पियो तो दो बड़े लाव है सबसे पहला लाव है कि रात बर को मूँ की लार जो जमा हो गई वो अंदर गई जो बहुत ज़ादा एल के लाइन होती है आप जानते हैं ये लार जो है न छारी होती है और सुबह सुबह पेट में सबसे आदा अमल तयार होता है तो सुबह की लार पेट में जानी ही चाहिए ताकि अमलु को वो न्यूट्रलाइज करे अमल और छार दोनों मिलें तो एक दूसरे को न्यूट्रलाइज करते हैं तो सुबह उटते ही पानी पी लिया, लार अंदर चली गई, अमलो को उसने शान्ट कर दिया, और जिनके पेट का अमल शान्त है, उनके रक्त में अमल नहीं बढ़ेगा, उनको सैक्ड़ों बीमारियां होने की दूर दूर तक संभावना नहीं, हजारों वर्ष पहले हमारे रिशियों ने समझाया दूसरा फाइदा ये कि सुबह उटते ही पानी पी लिया वो पानी बड़ी आथ में पहुँच गया बड़ी आथ की उसने सफाई की और आप संडास घर में गुसे टॉयलेट में गुसे और दो-तीन मिनट में फ्रेश होके बाहर आगए हमारे रिशी मुनी कहते हैं कि जो लोग सबसे ज़्यादा स्वस्थ होते हैं उनको संडास घर में सबसे कम समय लगना चाहिए सबसे ज़्यादा स्वस्थ होने की एक ही निशानी है कि टॉयलेट में आप कितनी जल्दी बाहर निकलते हैं जो आदा पौना घंटा घंटा वर बैट लिए तो आप सबसे ज़्यादा बीमार आदमी है दो-तीन-चार मिनट में गगाए और बाहर आगए तो आप बहुत स्वस्थ आदमी है तो ये स्वस्थ होने के लिए सुबह का पानी कितनी मदद करता है ये दो बाते हमारे रिशी मुनी हजारों साल पहले कहके चले गए अब जापानियों ने चाली साल इस पे रिसर्च किया और अर्बों डॉलर फूंक दिये अब वो दो ही बातें वो भी कह रहे है ये ही बातें कह रहे हैं जो हमारे रिशीयों ने हजारों साल पहले कह दी इसी तरह से एक हमारे पानी का नियम बता गया पानी बैठ के पियो कभी भी खड़े होके मत पियो पानी घूट घूट पियो हमेशा सिप सिप करके पीो ठंडा पानी कभी मत पीो ये छोटे-छोटे सूत्र हैं स्वस्थवरत के इनको अगर हमने ध्यान दिया और इनको दुनिया भर में इस्थाफित कराया होता तो हम सारी दुनिया में अब तक विश्व विजय कर चुके होते लेकिन हमारी समस्या क्या रही कि ये छोटे बातों को हमने माना ही नहीं कि कोई गहरी बात इसमें है जब दुनिया के दूसरे देशों को हम देखते हैं कि वो अर्बों डॉलर खर्च करके ये रिसर्च कर रहे है और फिर उस नितिये पर आ रहे हैं नतीजा हजारों साल पहले हमारे यहां था तब गर्व की अन्बूती होती है कि ये तो हमने जान रखा है कर रखा है पानी की चिकितसा स्वस्त वरत के छोटे छोटे सूत्र जर्मनी और जापान दो देशों ने 40 साल अर्बों डॉलर की खर्चा करके जो निश्कर्श पाये हैं वो हमारे हजारों साल पहले हैं तो चिकित्सा में ग्यान का भंडार सारी दुनिया के सामने सबसे पहले हमने ही प्रस्तुत किया मैं आपको एक ऐसी बात कहना चाहता हूं जो कोई भी ऐलोपेथिक डॉक्टर सुनने से परिशान होता है लेकिन वो सच है वो ये है कि एलोपेथि 200-200 साल पुरानी चिकित्सा व्यवस्था है इसने आज तक दुनिया को वस एकी चीज़ दी है जिसको वो भी धीमे-धीमे मानते हैं वो कहते हैं सिर्फ दर्द से लड़ना और कुछ नहीं दिया है सिर्फ दर्द से लड़ना तरह तरह के जो दर्द है ना उन से लड़ना 200 साल की कुल रिसर्च ऐलोपेथि की इतनी ही है पेन से लड़ना हैं वो और उसमें भी पूरी तरह से कामयाब नहीं हो पा रहे कैंसर के पेन में तो अभी तक कामयाब नहीं हो पारे है दूसरे तरह के दर्दों में थोड़ी कामयाबी मिली है बाकी नहीं है तो पूरी कुल जमा उनकी शोध है जितनी दवाएं उन्होंने बनाई हैं हजारों किसम की उनकी मदद से एक ही काम कर रहे है दर्द की कमी या दर्द से लड़ना या दर्द पे काबू करना इस से ज़्यादा उनके पास कुछ नहीं है मैं ऐलोपैथी चिकितसा के एक पुराने उधारन को आपके सामने कहता हूँ कि हमारी चिकितसा कैसी रही और ये ऐलोपैथी की कैसे रही अमेरिका में सबसे पहला राष्ट्रपती हुआ जोर्ज वाशिंगटन अमेरिका का जब आप इतिहास पढ़ेंगे तो आपको ये जानकारी मिलेगी हसी आएगी आपको और आपको अपने उपर गर्व भी होगा दोनों ही बाते हैं जोर्ज वाशिंगटन की कहानी आप सब पढ़ें कहानी ये है कि वो अमेरिका का पहला राष्ट्रपती बना अमेरिका गुलाम था अंग्रेजों का अंग्रेजों की गुलामी से अमेरिका आज़ाद हुआ और 1776 में उनको आज़ादी मिली और वो पहला राष्ट्रपती बना और वो बीमार हो गया बीमारी आती है यूरोप और अमेरिका में तो ज़्याद़ ही बीमारी आती रही है क्योंकि ठंड वाला इलाका है सूरज का धूप है नहीं सूरज का प्रकाश परियापत है नहीं इसलिए viral infection सबसे ज़्यादा उन्हीं देशों में होते हैं और इसलिए anti-viral जितनी भी medicine है सबसे ज़्यादा उन्होंने खोजी है bacterial infection भी बहुत होते हैं धूप नहीं है, सूरज का प्रकाश नहीं है तो एंटी बेक्टिरियल ड्रक्स भी सबसे ज़्यादा उन्हों नहीं बनाए तो जिस देश में सबसे पहले एलोपेथी आई और यह एलोपेथी सारी दुनिया में फैली अमेरिका देश, उस अमेरिका के राश्ट्रपती को बुखार आ गया जॉर्ज वाशिंगटन बुखार में बीमार हो गया अब बीमार हो गया तो उनके सारे चिकितसक देश भरके और दुनिया भरके इकट्टे होकर विचार करें कि इनका बुखार कैसे खतम किया जाए और जॉर्ज वाशिंगटन का वो बुखार कम नहीं कर पाए बुखार बढ़ता ही जाए, बढ़ता ही जाए, बढ़ता ही जाए कम नहों, कम नहों तो अंत में ये सब एलो पैथी के बड़े-बड़े डॉक्टरों ने आपस में मिलके एक फैसला किया, इसमें आप हसना नहीं, गंबीरता से इसको लेना कि जॉर्ज वाशिंगटन के शरीर में खराब खून घुज गया है इसको निकाला जाए, तब ही बुखार ठीक होगा तो पता है उन महान भावों ने क्या किया अमेरिका के राष्ट्रपती के हाथ पर बान दिये पलंग से हाथ बान दिया दोनों, पाउं बान दिये, रसी से कस के बान दिये और वो राष्ट्रपती चिल ला रहा है कि ये क्या चिकित्सा कर रहे हो वो कहरें यही एलोपेथी की चिकितसा है थोड़ा धीरज रखिए थोड़ा धैर रखिए हम आपको ठीक कर रहे है इन्होंने क्या किया महान महान डॉक्टरों ने उनकी नसे काट दी हाथ की दोनों हाथ की नसे काट ब्लेड लिया और काट दिया और विचारा राष्ट पठी दर उसे तड़प रहा है चिला रहा है और उसके दोनों हाथों की नसे काट दी और तर्क क्या है कि यह खराब खून घुज गया है यह निकालना है तो खराब के साथ अच्छा खून भी रात भर निकलता रहा और सबेरे जॉर्ज वाशिंगटन मर गया यह है एलोपेथी चिकित्सा और यह कहानी ज़्यादा पुरानी नहीं है 1776 के आसपास की है जिस समय एलोपेथी चिकित्सा में बुखार ठीक करने के लिए नसे और नाडिया काटी जाती थी खराब खुन निकालने के लिए उस समय भारत में बड़े से बड़ा भुखार ठीक करने के लिए नीम की गिलोई का काड़ा पिला के लोगों को ठीक किया जाता है अब आप अंदाजा लगा लीजे कि हमारे याँ खराब से खराब जुर खराब से खराब बुखार को तोड़ने के लिए नीम की गिलोई है ये तो एक है ऐसी सेकड़ों चीज़ें अपने पास आयरुवेद में हैं बुखार तोड़क या बुखार नाशक या जिनको हम एलोपैधी की भाशा में कहें एंटी पाइरेटिक तो एंटी पाइरेटिक हमारे पास सेकड़ों चीज़ें है उन में से सबसे आसान हर जगे मिलने वाली सबसे ज़्यादा उत्पादन होने वाली नीम की गिलोई गुडवेल के नाम से गिलोई के नाम से सारा देश जानता है उसका काड़ा पिला के हम बड़े सा बड़ा बुखार सबेरे से शाम तक ठीक कर लेते थे उसी समय में अमेरिका में बुखार ठीक करने के लिए नसे काटी जाती थी खून निकाला जाता ये अंतर है आयुरवेद और एलोपैथी और उसमें से एलोपैथी आगे बढ़ी है और आज सिर्फ वहीं पर आके खड़ी है कि दर्द से लड़ना या दर्द को कम करना इतने में ही उनको सफलता मिली है इसके अलावा तो उनके पास कुछ नहीं है सफलता के काने में अब हमारे पास एक नई हजारों लाखों चीज़ें हैं दुनिया को बताने के लिए तो हम एक बड़ी चिकित सा पद्दिती के सारे दुनिया में फैलाने वाले प्रसारक रहे हैं और सारी दुनिया ने हम से सीखा है यूनानी पद्दिती एक विक्सित हुई है दुर्भागे से हम उसको मुसल्मानों से जुड़ा हुआ मान लेते हैं उसका मुसल्मानों से कुछ लेना देना नहीं वो यूनान में विक्सित हुई इसलिए नाम उसका यूनानी पड़ गया यूनानी पद्दिती के जितने शोधक हुए हैं researchers हुए वो सब इमानदारी से कहते है कि हमने तो सब आयुरवेट से सीखा है संस्कृत में से सीखा है चरक में से सीखा है बागभट जी के यहां से सीखा है भाव प्रकाश निगंटू में से सीखा है इमानदारी से वो कहते हैं इस बात को और उनके औुशदी बनाने के जो तरीके है न वो तरीके बिलकुल वही है। बस थोड़ा अंतर इतना ही है यूनान की आवो हवा के हिसाब से यूनान की जलवायु और परिस्थती के हिसाब से भारत के सूत्रों में थोड़ा उन्होंने फेर बदल किया है। बागी सब वही है। तो दूसरी दुनिया की सबसे बड़ी चिकिटसा पद्दती यूनानी चिकिटसा वो आयरुवेद में से निकली। सबसे मूल चिकिटसा तो आयरुवेद की है, मूल सरजरी हमरे हाँ शुषुरुत की है। और नियम वगेरा जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं आज की दुनिया में, वो महरश्वी बागबट के अश्टांग इरदयम और अश्टांग संग्रहम के हैं, एक मैं रोचक बात आपसे कहना चाहता हूँ, एक अंग्रेजों के दस्तावेज के आधार पर कहना चाहता हूँ, वो ये कि प्लास्टिक सरजरी, जो आज की दुनिया की सरजरी की आधुनिकतम विद्या है, प्लास्टिक सरजरी, इसका आविशकार भी भारत में ही हुआ, सरजरी का तो हुआ यह प्लास्टिक सरजरी का भी यहीं आविशकार हुआ भारत और प्लास्टिक सरजरी में आप जानते हैं कहीं की तुचा को काट कर कहीं लगा देना और उसको इस तरह से लगा देना की पता ही न चले ये विद्या सबसे पहले दुनिया को भारत ने दी है मैं आपको पुराने दस्तावेजों के आधार की एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ 1780 में दक्षन भारत का एक महान व्यक्ति जिसने देश को आजाद रखने में बड़ा महतुपूर्ण योगदान दिया देश की आजादी की रक्षा में संप्रुवता की रक्षा में उसका पूरा जीवन लगा दिया उसका नाम हैदर अली हैदर अली दक्षन भारत का समराट आज हम जिसको करनाटक कहते हैं करनाटक के एक बड़े भुभाग पर हैदर अली का राज्य हुआ करता था 1780 से 84 के बीच में अंग्रेजों ने हैदर अली पर हमले किये कई बार हमले किये तो एक हमले का जिक्र एक अंग्रेज की डाइरी में से निकला वो मैं सुना रहा हूँ आपको एक अंग्रेज आया उसका नाम था करनल कूट उसने हैदर अली पर हमला किया और ये 1780 की घटना है उस हमले में हैदर अली ने अंग्रेजों को परास्त कर दिया हैदर अली का ये इतिहास रहा कि जब जब अंग्रेजों ने हैदर अली पर हमला किया हैदर अली ने हर बार अंग्रेजों को हराया एक बार भी अंगरेज कभी उससे जीत नहीं पाए एक बार भी नहीं जीते आते थे, हमला करते थे हार के चुपचाप चले जाते हैदर अली के उपर जब बार बार अंगरेज़ों के हमले हुए तो हैदर अली को थोड़ा गुस्सा आ गया तो ये जो करनल कूट आया हमला किया हैदर अली ने उसको हरा दिया और चूंकि उसको थोड़ा गुसा था अंग्रेजों से तो उसने करनल कूट की नाक काट दी हमारे भारत में नाक कटना सबसे बड़ी बदनामी होती थी आप जानते हैं पूरे रामाएंड की कहानी नाक कटने की कहानी है जो सूपढगा की नाक नाक कटी होती तो रामाएंड नहीं होती और नाक कटना सबसे बड़ी बदनामी है तो हैदर अली ने गर्दन तो नहीं काटी उसकी करनल कूट की वो चाहता तो गर्दन काट सकता था क्योंकि करनल कूट पराजित हुआ था करनल कूट अपनी डायरी में लिखता है कि मैं पराजित हो गया हैदर अली के सैनिकों ने मुझे बंदी बना लिया और हैदर अली के पास मुझे ले गए हैदर अली सिंगासन पर बैठा था मैं उसके नीचे चर्णों में बैठा था वो चाहता तो मेरी एक जटके में गर्दन काट देता लेकिन उसने गर्दन नहीं काटी मेरी नाक काट दी और फिर मुझे छोड़ दिया कि जाओ अप कटी हुई नाक लेके जाओ और सब को बताओ कि तुम्हारी नाक क्यों कटी तो करनल कूट लिखता है कि मुझे गोड़ा दे दिया उसने भागने के लिए नाक काटके मेरे हाथ में रख दी और कहा भाग जाओ तो मैं गोड़े पर बैठके भागा भागते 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 एक जगए वो लिखता है मैं बेलगाम में आ गया बेलगाम आप जानते हैं करनाटक का एक जिला तो बेलगाम में आगया तो बेलगाम में एक वैद ने मुझे देखा नाक से खून निकल रहा है कटी हूई नाक हाथ में है तो वैद ने का ये तुमारी नाक कहा कट गई तो उसने जूट बोला और कहा कि पत्थर मार दिया किसी ने तो वैद ने का ये पत्थर मारी हूई ना मैं वैद्ध हूँ मैं चिकित्सक हूँ मैं जानता हूँ तो उसने सच बता है कि मेरी नाक काटी गई है किस ने काटी तुम्हारे राजा ने काटी है हैदर अली ने काटी क्यों काटी मैंने युद्ध किया उससे मैं हार गया उसने मेरी नाक काटी तो वैद्ध कहता है कि अब करनल कूट कहता है, मुझे तो भरोसा ही नहीं हुआ, ये नाक कैसे जुड़ सकती है, कटी हूँ, मैंने तो सुना नहीं अपनी जिन्दगी में, कि एक बार शरीर का कोई अंग कट जाए, तो वो जुड़ सकता हूँ, तो करनल कूट ने का जोड़ दो, तो उसने का मेरे घर च जुड़ गई, वैदिज ने उसको एक लेप दे दिया बना के, और कहा कि ये लेप ले जाओ, रोज सुबह शाम लगाते रहना, वो लेप लेके चला गया, पंद्रे सत्रे दिन के बाद बिलकुल नाक उसकी जुड़ गई, फिर वो जहाज में बैठके लंदन चला गया, त तो सब अंग्रेज हैरान होके कहतें, नहीं नहीं तुमारी नाक तो कटी हुई, बिलकुल नहीं दिखती, तब वो कहानी सुना रहा ब्रिटिश पार्लेमेंट में, कि मैंने हैदर अली पे हमला किया था, मैं उसमें हार गया, उसने मेरी नाक काटी, फिर भारत में एक वैद को मिला, तो उस बैद ने अंग्रेजों को बताया कि ये काम तो भारत के सब गाओं में होता है, मैं अकेला नहीं हूँ, ऐसा करने वाले हजारों लाखों लोग है, तो अंग्रेजों को हैरानी हुई, कौन सिखाता है आपको, कहले कि हमारे इसके गुरकुल चलते हैं, उन ग जिन जिन अंग्रेजों ने भारत में प्लास्टिक सरजरी सीखी है न, उनकी डाइरिया है, एक अंग्रेज का मैं बताता हूँ, आपको वो कहता है कि जब मैंने पहली बार प्लास्टिक सरजरी सीखी, जिस गुरू से सीखी, वो भारत का विशेश आदमी था, और वो नाई थे, नाई है, इस आधार पर किसी गुरुकुल में उसका प्रवेश वर्जित नहीं था, चर्मकार है इसलिए गुरुकुल में प्रवेश वर्जित नहीं था, जाती के आधार पर हमारे याँ गुरुकुलों में प्रवेश नहीं हुआ है, और जाती के आधार पर हमारे या सरजन इसलिए हो सकता है कि उसको चम्रा सिलना सबसे अच्छे तरीके से आता तो शरीर का चम्रा सिलना हो या जानवार का बात तो एक ही है तो हमारे यह ऐसे लोग सरजरी सीखते रहे तो एक अंग्रेज कहरा है कि मैंने जिस गुरू से सरजरी सीखी पूना का किस्सा है वो पूना में जिस गुरू से सी कि वो जातका नाई था सिखाने के बाद उसने मुझसे एक आपरेशन कराए और वो आपरेशन का वरनन है एक मराठा सैनिक है और ये 1792 की कहानी है एक मराठा सैनिक है उसके दोनों हाथ कट गए है युद्ध में और वो उस और वो अंग्रेज कहता है, उसका नाम है डॉक्टर थॉमस कुरूसो, वो अंग्रेज कहता है, कि मैंने मेरे जीवन में इतना बड़ा ग्यान किसी गुरू से सीखा, और इस गुरू ने मुझसे एक पैसा नहीं लिया, फीस नहीं ली, ये मैं बिलकुल अचंभा मानता हूं, आश्यर मानता हूं, और थॉमस कुरूसो ये सीख के गया है, फिर उसने प्लास्टिक सरजरी का स्कूल खोला, और उस प्लास्टिक सरजरी के स्कूल में फिर अंग्रेज सीखे हैं, और अंग्रेजों ने सीख सीख कर फिर दुनिया में फैलाया है, दुर्भाग की इस बात क कि सारी दुनिया में प्लास्टिक सर्जरी के उस स्कूल का तो वरनन है लेकिन इन वैद्दियों का वरनन अभी तक नहीं आया विश्वगरंथों में जिनोंने अंग्रेजों को प्लास्टिक सर्जरी सिखाई थी और ये क्यों हम रह गए वन्चित हुआ ये कि सत्रवी श्टाबदी से उन्नीस भी श्टाबदी के बीच में जब शारी दुनिया में ये रिकाॉर्डिंग चल रही थी कि किस देश से क्या आया किस देश ने दुनिया को क्या दिया इसके लिए सारा भंडारन हो रहा था ग्रंथाले बन रहे थे उस समय चुकि हम अंग्रेजों के गुलाम थे इसलिए हम प्रयास नहीं कर पाए और वहां तक पहुँच नहीं पाए तो अब हमें ये करना पड़ेगा आज नहीं तो कल सारी दुनिया में जाकर अपने द्वारा दी गई खोजों को इस्थापित कराना पड़ेगा उनका रिजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा जरूरत पढ़नी है तो उस पर पेटेंट लेना पड़ेगा और जरूरत पड़ेगी तो वर्ड पेटेंट लेना पड़ेगा विश्व पेटेंट लेना पड़ेगा और पूरी दुनिया में इस ग्यान को इस्थापित कराने के लिए मुझे लगता है कि भारत स्वाविमान से अच्छा दूसरा कोई अभयान नहीं होगा हम इस काम को सारी दुनिया में करें एक और रोचक जानकारी देता हूँ चिकित्सा से संबंदे 1710 के साल में एक अंग्रेज भारत आया उसका नाम था डॉक्टर ओलीवर ये भारत में आके कलकत्ता में आया कलकत्ता में इसने गूमा बंगाल गूमा और गूमते हुए इसने एक डायरी लिखी है उस डायरी के पन्ने का एक पेराग्राफ सुनाओंगा आपको वो ये कहता है कि मैंने भारत में आकर पहली बार देखा कि चेचक जैसी महामारी को कितने आसानी से भारत वासी ठीक कर लेते है आपको मालूम है सत्रवी शताबदी में सारी दुनिया में एक महामारी फैली थी जिसको चेचक कहते है इसमें एक बड़ी चेचक होती थी एक छोटी चेचक होती थी अफरीका में लाखों लोग मर गए थे इसके कारण लेटिन अमेरिका में लाखों लोग मरे थे इस बीमारी से अफरीका लेटिन अमेरिका और एशिया के हिस्से में लाखों शायद करोड़ों भी हो सकते हैं मरे थे सत्रवी शताबदी के आसपास ये बीमारी फैली थी महामारी थी बीमारी नहीं थी उस दोरान ये अंग्रेज आया भारत में जिसका नाम था डॉक्टर ओलीवर वो आया कलकता में तो वो देखता क्या है कि भारत वासी चेचक की बीमारी को लड़ने के लिए टीका लगाते है और वो कहता है कि मैंने दुनिया में पहली बार देखा और डॉक्टर ओलीवर का नाम बहुत बड़ा नाम है इंग्लेंड इंग्लेंड के लोग उसको बहुत इज़त से याद करते हैं डॉक्टर ओलीवर को तो वो कहता है मैंने पहली बार आके देखा भारत जैसे देश में चेचक का टीका लग रहा है और चेचक का टीका लगाने का उसने अपनी डाइरी में वरणन किया है तो वो लिखता है कि मैं आया कलकते में 1710 के साल में और मैंने देखा कि भारत में उस समय चेचक की बीमारी सबसे कम है दुनिया के देशों में सबसे ज़्यादा है और यहां सबसे कम तो इसने का कि मैंने खोजना शुरू किया कि ये बीमारी भारत में सबसे कम क्यों है तो पता चला हर भारत वासी ने छेचक का टीका लगवा रखा है तो उसका वो वरणन करता है कि छेचक का टीका एक सुई जैसी वस्तू से लगाया जाता था और वो तीन दिन में किसी भी व्यक्टी को छेचक के प्रती ताकत Verm, प्रतिकार इक शक्ति उसकी देदेता था की पट्टियां रखी जाती थी पेट में तीन दिन में वह कहती ठीक हो जाता था एक बार ठीका जिसने ले लिया जिंदगी भर के लिए वो चेचक से मुक्त हो जाता था, वो कहता है कि इतना अधबुत ठीका मैंने दुनिया में पहली बार देखा भारत में और ये कहानी है 1710 की अब आपको एक हैरानी होगी जानकर अंग्रेजों ने चेचक का ठीका लगाना भारत से सीखा ये डॉक्टर ओलीवर सीख के गया कलकत्ता से लंदन गया लंदन में इसने डॉक्टरों की सभा बुलाई और उनको कहा कि आपको मालूम है हम चेचक से मर रह रहे उनके पास टीका है इसका तो कोई अंग्रेज मानने को तैयार नहीं इसकी बात को वो कहते हैं कि गप मार रहे हूं तो वो कहते हैं मेरे खर्चे से सब को लेके चलता हूं तो दुबारा फिर आया अपने साथ कई अंग्रेज डॉक्टरों को लेके आया और कलकत्ता के क ही इलाकों में घुमाया उनको और दिखाया कि देखो कैसे घर-गर में जाके टीका लगाते हैं चेचक का और बस एक छोटी सी सुई उसको मामूली सा चुबाते हैं बस उतने में ही इम्मुनिटी होती है तीन दिन के अंदर फिर उन्होंने पूछना शुरू किया कि इसमें है क्या तो वो कहते हैं जो भारत में चेचक का ठीका लगाने वाले वैद्धे हैं न वो बताते हैं कि इसमें कुछ नहीं है जिनको चेचक हो जाती है उनके शरीर का जो पस होता है वो हम निकाल लेते हैं और सुई की नोक के बराबर किसी के शरीर में प्रवेश करा देते हैं और फिर शरीर उसकी इम्मुनिटी धारण कर लेता है ये सिद्धान्त हमारा है जो दुनिया को हमने दिया आजकल आदुनिक विग्यान सिखाता है ना ये टीके के बारे में पल्स पोलियो अभियान एक चल रहा है फिर स्मॉल पॉक्स के खिलाफ फिर बड़ी माता के खिलाफ फिर इसके खिलाफ फिर बहुत सारा टाई फाइट के खिलाफ जो चलता रहता है और जगे जगे टीके रहते हैं ये ठीके लगना सारी दुनिया को बारत ने सिखाया है और ठीके के पीछे का जो दर्शन है कि आप जिस बीमारी से लड़ना चाहते हैं उसी बीमारी के जीवाणूं को आप शरीर में प्रवेश कराईए ताकि शरीर में प्रतिरक्षा तंत्र उसका मजबूत हो इस तर पर पंजी करण हो रहा था रेजिस्ट्रेशन हो रहा था तब हम वहां हाजिर नहीं थे और इसलिए हमारे नाम से ये दर्ज होने से वंचित रह गया ये डॉक्टर ओलीवर के नाम से वहां दर्ज है दुनिया वर के जो रिकॉर्ड्स है ना उनमें डॉक्टर ओलीवर के नाम से ये वर्णित है और डॉक्टर ओलीवर अपनी डायरी में लिख रहा है कि मैंने कलकता में आके सीखा है इसको तो डॉक्टर ओलीवर के पहले ये चेचक के बारे में अगर लिखना होगा तो उन वैद्दियों कि बाई और डॉक्टर ओलीवर अपनी डाइरी में लिखता है कि ये जो वैदे हैं इनको मैंने पूछा कि आपको किसने सिखाया तो वो कहते हैं हमारे गुरू ने सिखाया उनको किसने सिखाया उनके गुरू ने सिखाया तो कहता है कम से कम भारत में पिछले डेड़ हजार सा से ये ठीका लग रहा है और ये बात है 1710 के आसपास के वो गदर डेड़ हजार साल से कम का इतिहास नहीं निकलेगा भारत में चेचक के ठीके का और अंत में वो कहता है कि भारत के ये जो वैद्ध है ये इनको प्रणाम करना चाहिए इनका वंदन करना चाहिए इनका विनंदन करना चाहिए कि निशुल्क रूप से ये सेवा देने के लिए एक एक घर में जा रहे है और लोगों को चेचक जैसी महामारी से बचा रहे है हम अंग्रेजों को इन्होंने बिना किसी शुल्क के ये ग्यान सिखाया है हम इनके जितने ज़्यादा आभारी हो सके है उतना अच्छा होगा ये डाइरी के अंत में लिखता है लेकिन दूसरे अंग्रेज उसकी डाइरी का ये अंतम हिस्सा गायब करके उसको अपने नाम से प्रकाशित करवाते है और सारी दुनिया आज ये मान के बैठी है कि चेचक के टीके का आविशकारक डॉक्टर ओलीवर था वो भारत था ओलीवर ने आके यहां सिखा था और एक दो रोचक बाते मैं आपको बताना चाहता हूँ हमारे भारत के बारे जो दुनिया की हमने दिया है क्या क्या हमने दिया है दुनिया को थोड़ा तक्नीकी पे आता हूँ लोहा बनाने की जो टेक्नीक है वो पूरी दुनिया को भारत में सिखाई और लोहे से भी एक अच्छा शब्द अगर मैं बोल सकूँ तो स्टील बनाने की जो तक्नीक है वो सारी दुनिया को हमने सिखाई ये कहते हुए मुझे बहुत गर्व है आपको भी थोड़ी देर में ये गर्व की अन्बूती होगी सारी दुनिया को स्टील बनाना सबसे पहले भारत में सिखाया दुनिया में सबसे पहले स्टील भारत में बना और स्टील आप जानते हैं बहुत complicated technology है आज अगर आप स्टील बनाने की किसी भी factory को देखने जाएं और उस technology को समझने की कोशिश करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कच्चे लोहे से लोहे के आयस्क से आईरन ओर से स्टील बनाना आसान काम नहीं है बहुत मुश्किल काम है और वो technology इस देश में बहुत साल पहले विक्सित हुई है एक अंग्रेज आया हमारे देश में जिसने सर्वेक्षन किया सप्त्रेसो पंचानवे में उस अंग्रेज के सर्वेक्षन के कुछ वाक्य सुनाता हूँ आप अंग्रेजी में उसने लिखा मैं आपको हिंदी में सुना रहा है वो कहता है कि भारत में स्टील बनाने का काम पिछले पंद्रेसो साल से हो रहा है सत्रेसो पंचानवे माने अठारेसो मान लो और अठारेसो से पंद्रेसो साल घटा दो तो तीसरी शतावदी से ईसा के जनम के तीन सो साल के बाद क्या समय निकलता है तीसरी शतावदी से इस देश में स्टील बनाने का काम हो रहा है वो कहता है कि मैंने जो सर्वेक्षन भारत में किया है बारत का पश्यमी इलाका, पश्यमी भारत आप जानते हैं यह महारा आश्ट, यह गुज्रात और थोड़ा मद्धिप्रदेश का इलाका और वो कहता है भारत का पूर्वी इलाका बंगाल है, आसाम है, उडीसा है जारखंड उसमें आता है और थोड़ा सा दक्षुनी इलाका तीन इलाके की बात कर रहा है तो इन तीन इलाकों में मैं घूमा हूँ और अब तक मैंने भारत में स्टील बनाने के 15,000 छोटे फैक्टरी चलते देखे अपनी आँखों की वरन कर रहा हूँ के रहा है अब तक मैं घूमा हूँ इतने इलाके में 15,000 छोटी फैक्टरियां इस्मॉल स्केल फैक्टरी उसने लिखा है 15,000 छोटी फैक्टरियां स्टील बनाने की भारत में चल रही है 1775 और वो कहता है कि हर फैक्टरी में एक दिन में 500 किलो तक स्टील आराम से बनता है और वो कहता है कि हर एक फैक्टरी 24 घंटे चलती है और उसमें मजदूरों की 3 पालियां है 8,8 घंटे की 3 पाली में काम होता है 24 घंटे फैक्टरी चलती है और ये फैक्टरी को जो सबसे महत्वपूर उपकरण लगता है वो लोहा गलाने वाली भटी है जिसको आज हम अंग्रेजी में कहते हैं ब्लास्ट फर्नेस कच्चा लोहा है वो ब्लास्ट फर्नेस में डाला जाता है फिर ब्लास्ट फर्नेस में तापमान बढ़ाया जाता है फिर उसको निकाला जाता है फिर थंडा किया जाता है फिर उसमें निकल क्रोमियम जैसी चीज़ें मिला के स्टील तयार होता तो वो कह रहा है कि जो सबसे महत्वपूर फैक्टरी का उपकरण है वो है भटी ब्लास्ट फर्नेस और वो कहता है कि मैंने हिसाब निकाला है कि भारत में स्टील बनाने वाली किसी भी फैक्टरी की जो ब्लास्ट फर्नेस है उसको बनाने का खर्चा सिर्फ पंद्रे रुपए आता है और ये पंद्रे रुपए का आंकड़ा है सत्रह सो पंचानवे का आज के हिसाब से अगर आप इस आंकड़े को समझने की कोशिश करेंगे तो तीन सो का गुणा कर दीजे तो पंद्रे में तीन सो का गुणा कर दीजे तो पंद्रे रुपए रुपए में साड़े चार हजार रुपए में ब्लास्ट फर्नेस बनके तयार हो जाती है खर्चा मात्र 80 रुपए आता है एक टन का माने हो गया 1000 किलोग्राम 1000 किलोग्राम स्टील बनाने का खर्चा 80 रुपए तो आप जरा कल्पना करिए 1 किलो स्टील बनाने का खर्चा 80 पैसे और आपको मालूम है इस समय 1 किलो स्टील कितने में बनता है 40 रुपए 1795 में हम भारतिय तक्नीक से स्टील बनाते थे तो एक किलो स्टील बनाने का खर्चा 80 पैसे आता था अब यूरोप के देशों की नकल करी हुई तक्नीक से हम स्टील बनाते है और एक किलो स्टील बनाने का खर्चा आता 40 रुपए आप बताओ टेकनोलोजी वो सुपर्व थी या आज की सुपर्व और आगे लिखता है वो कि हमारे देश में ये स्टील बनने में जो छोटी फैक्टरियां है वो दस घंटे लगाती है और दस घंटे में स्टील बनके तयार हो जाता है और वो कहता है कि सभी 15,000 जो स्टील बनाने की फैक्टरियां है इन में एक दिन में 7,500 मीटरिक टन लोहा बनता है और एक साल में लगबग 27,000,000 मीटरिक टन लोहा तयार होता है माने स्टील तयार होता है और इस स्टील की सरिया बनती है और ये सरीया भारत से यूरोप में बिकने के लिए जाती है और भारत का स्टील यूरोप के बाजारों में प्रीमियम प्राइस पर बिकता है माने सबसे महंगी कीमत पर बिकता है क्योंकि भारत के स्टील की तुलना में दुनिया का कोई स्टील ठहरता नहीं और अंत में वो लिख रहा है अपनी डाइरी में कि भारत का स्टील यूरोप के बाजारों में जब बिकता है तो भारत के व्यापारी उस स्टील के बदले में अगर सोने की मांग करें तो भी व्यापारी सोना देने को तैयार होते हैं क्योंकि उस क्वालिटी का स्टील दुनिया में कोई नहीं बना सकता है और वो कई बाते कह रहा है एक बात कह रहा है कि भारत के स्टील को प्रीमियम प्राइस क्यों मिल रहा है दुनिया के बाजार में तो कहता है कि भारत का स्टील ऐसा अद्बुत है जिसमें जंग नहीं लगता और आप जानते हैं भारत में इस तरह का स्टील बनाने की हजारों साल से परंपरा है जिसमें जंग नहीं लगता आप जाएए महरौली नाम का एक गाओं है दिल्ली में उसे देखकर आईए वहां एक लोह इस्थम्ब खड़ा हुआ है सेकड़ों साल से बारिश में भीग रहा है और सेकड़ों साल से हवा के थपेड़े खा रहा है लेकिन उस लोह इस्थम्ब में एक इंच मात्र अभी तक जंग नहीं लगा है ये भारती स्थील की क्वालिटी का नमूना है तो जो अंग्रेज कह रहा है न कि भारत का स्थील प्रीमियम प्राइस पे विकता वो कहता है इसलिए विक रहा है क्योंकि ये सबसे अच्छी क्वालिटी का है और वो कहता है कि दुनिया में भारत के बाद अगर सबसे अच्छा स्टील कोई बना सकता है तो वो स्वीडन है लेकिन स्वीडन में स्टील बनाने का खर्चा भारत में स्टील बनाने के खर्चे से सो गुना जादा आता हम 80 रुपए का एक तन स्टील बना लेते हैं और स्वीडन में आठ हजार रुपए का एक टन स्टील उस समय बनता है, सबत्रे सो पंचाने। और वो कहता है कि भारत वासियों को अपनी इस कला पर और अपनी इस हुनर पर गर्व होने की जरूरत है कि सारी दुनिया में जब कोई नहीं जानता वो तकनीक उनको आती है और अंत में वो कहता है कि भारत की जो इस्टील बनाने की ब्लास्ट फरनेस है, जो भटी है वो इतनी हलकी है कि उसको बैलगाडी में रखके कभी भी एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा सकते हैं दूसरे से तीसरे स्थान पर ले जा सकते हैं वो कहता है यह पोर्टेबुल है, मूवेबुल है जबकि यूरोप के देशों की जो भटियां है वो इस्थाई है उनको उखाड कर कहीं नहीं ले जा सकते अगर उखाडना पड़ता है तो भट्टी तूट जाती है लेकिन भारतवासी इतने हुनरमंद है इतने कौशल वाले है कि भट्टी बनाते हैं उसको बेल गाड़ी में रखके एक गाउं से दूसरे गाउं ले जाते है और फिर वो कहते हैं कि ये भारतवासीों को कितना ग्यान है कि एक साधरन सी भट्टी में 1400 डिग्री तापमान पैदा कर लेते हैं आप जानते हैं 1400 डिग्री तापमान पैदा करना आसान काम नहीं है बहुत मुश्किल काम है और ये भी तब 37 शताबदी मैं है आज तो हम बिजली की मदद से चाहें, तो 2000 डिग्री, 3000 डिग्री तक जा सकते हैं, लेकिन जब बिजली नहीं थी, तब हम 1400 डिग्री का तापमान पैदा कर सकते थे, और वो कहता है कि इसके लिए एक सबसे बड़ा कारण है, कि भारत में सबसे अच्छे किसम क्या लोहा मिलता है, और सबसे अच्छे किसम का कोईला मिलता है, उस कोईले और लोहे के सम्मिश्रन से ये स्टील बनता है, कोईला 1400 डिग्री तापमान पैदा कर देता है, और लोहा उसमें गल जाता है, और स्टील बना दे, तो स्टील बनाना सारी दुनिया को हमने सिका, ये जो जी का स्कूल खोला उसमें स्टील बनाना अंग्रेजों को सिखाया और फिर दुरुभागे से इसी के नाम से दर्ज हो गया कि स्टील का सबसे पहला बनाने वाला ये अंग्रेज लेकिन उसने भारत से सीखा है ये बात अभी दर्ज होना बाकिए एक दो और उधारन देता हू हमने दुनिया को और क्या-क्या दिया है सारी दुनिया में इस समय किसी को मैं पूछूं कि सबसे पहला हवाई जाज किस ने बनाया तो हम ले दे के एक नाम लेते हैं राइट ब्रजर्स ने बनाया और उनके नाम से दर्ज है ये आविश का 17 दिसंबर सन 1903 को अमेरिका के कैरोलीना के समुद्र थट पर राइट ब्रजर्स ने पहला हवाई जाज बना कर उड़ाया जो 120 फिट उड़ा और गिर गया और उसके बाद फिर आगे हवाई जाज की कहानी शुरू होती है तो हम बच्पन से ये पढ़ते आये हैं कि 17 दिसंबर 1903 में पहली बार हवाई जाज बना और उड़ा 120 फिट तक गया अमेरिका के साउथ केरोलीना के समुद्र थट पर राइट ब्रजर्स ने उसको उड़ा हैं कि 1903 से कई साल पहले सन 1895 में हमारे देश के एक बहुत बड़े विमान वैग्यानिक ने हवाई जाज बनाया और मुंबई की चौपाटी के समुर्ध तट पर उड़ाया और वो 1500 फिटू पर उड़ा और उसके बाद नीचे गिरा जिस भारतिय वैग्यानिक ने ये करामात की उनका नाम था शिवकर बापूजी तलपदे मराटी व्यक्ति थे अगर आप मुंबई से परचित हों तो मुंबई में एक छोटा सा इलाका है उसको चीरा बाजार कहते हैं वहाँ उनका जन्म हुआ और पढ़ाई लिखाई की ए अंस्कृत शास्त्रों का अध्यन किया अध्यन करते समय उनकी रूची पैदा हो गई और हमारे देश में विमान शास्त्र के जो सबसे बड़े वैग्यानिक माने जाते हैं वो महर्शी भरद्वाज हैं महर्शी भरद्वाज ने विमान शास्त्र की सबसे पहली पुस्तक ल लब्द है, सबसे पुरानी पुस्तक वो पंद्रह सो साल पुरानी है महरशी भरद्वाज तो उसके भी बहुत साल पहले हुए तो महरशी भरद्वाज ने विमान शास्तर पे सबसे ज़्यादा शोध किया, ये जो शिवकर बापुजी तलपदे थे इनके हाथ में महरशी भरद्वाज की वो पुस्तक लग गई विमान शास्तर. उस पुस्तक को आद्ड्यो पांत उनोंने पढ़ा उस पुस्तक के बारे में उनोंने कुछ रोचग बातें कहीं है एक बात उनोंने कहीं कि इस पुस्तक के आठ अध्याइवे विमान बनाने की तक्निकी का ही वरणन है आठ अध्याइ और वो कहते हैं कि आठ अध्याइ में सौ खंड है जिन में विमान बनाने की टेकनोलोजी का विस्तार से वरणाने फिर आगे कहते हैं कि महरशी भरद्वाज ने अपनी पूरी पुस्तक में विमान बनाने के पाँच सो सिद्धान्त लिखे हैं आप इस बात को ज़रा फिर से सुनिएगा एक सिद्धान्त पर पूरा विमान बन जाता है ध्यान दीजेगा एक सिद्धान्त होता है एक प्रिंसिपल होता है उस पर इंजन बन जाता है और विमान बन जाता है ऐसे पाँच सो सिद्धान्त लिखे हैं महरशी भरद्वाज ने माने पाँच सो तरेके विमान बनाए जा सकते हैं हर एक सिध्धान्त पर और उस मुस्तक के बारे में तल्पदेजी लिखते है कि ये पाँच सो सिध्धान्तों के तीन हजार शलोक है विमान शास्त्र में तीन हजार शलोक है और वो कहते हैं आप जानते हैं यह जो टेक्नॉलोजी होती है यह जो तक्नीकी होती है उसका एक प्रासस होता है एक प्रक्रिया होती है और हर एक तक्निकी की एक विशेश प्रक्रिया होती है तो महर्शी भरद्वाज ने 32 प्रक्रियाओं का वर्नन किया है 32 तरहे से 500 किसम के विमान बनाए जा सकते हैं इस बात को जरा समझिएगा मुझे देर में समझ में आई 32 तरीके हैं 500 तरह के विमान बनाने के माने एक विमान बनाने के 32 तरीके दो विमान बनाने के 32 तरीके 500 विमान बनाने के 32 तरीके उस पुस्तक में हैं विमान शास्त 3000 शलोक है 100 खंड है और 8 अध्याए है कितना बड़ा गरंथ है ये इस ग्रंथ को शिवकर बापुजी तलपदे ने पढ़ा अपने विद्यारती जीवन से और पढ़ पढ़ कर पढ़ पढ़ कर परीक्षण किये और परीक्षण करते करते अठारे सो पंचानवे में वो सफल हो गए और उन्होंने पहला विमान बना लिया और उस बिमान को बना लिया तो उन्होंने उसको उड़ा कर भी दिखाया और उसको देखने के लिए भारत के बड़े बड़े लोग गए हमारे देश के उस समय के एक बड़े व्यक्ति हुआ करते थे महादेव गोविंद रानाडे जो अंग्रेजी नियाए व्यवस्ता में जज की हैसियत से काम किया करते थे मुंबई हाई कोट में तो रानाडे जी गए उसको देखने के लिए बड़ोद्रा के एक बड़े राजा हुआ करते थे गायक वाड करके वो गए उस विमान को देखने के लिए ऐसे बीसियों बड़े लोगों के सामने और हजारों लोगों की उपस्तिती में शिवकर बापूजी तलपदे ने अपना विमान उड़ाया और हैरानी की बात ये थी कि उस विमान को उन्होंने उड़ाया उसमें खुद नहीं बैठे बिना चालक के उड़ा दिया उसको माने आप समझिये कि उस विमान को उड़ाया होगा तो कंट्रोल सिस्टम तलपदे जी के हाथ में है और विमान हवा में उड़ रहा है और ये बात 1895 में हो रही है आज की दुनिया की बात नहीं हो रही और उस विमान को उड़ाते उड़ाते 1500 फिट तक वो लेके गए फिर उसके बाद उन्होंने उसको उतारा और बहुत सकुशल उतार कर उसको जमीन पे खड़ा कर दिया माने वो विमान तूटा नहीं उसमें आग लगी नहीं उसके साथ कोई दुरगटना हुई नहीं उड़ा पंद्रसो फिट तक गया फिर नीचे कुशलता से उत्रा और सारी भीड में तल्पदेजी को कंदों पर उठा लिया महराजा गायक वाड ने उनके लिए इनाम की घोशना की एक जागीर उनके लिए घोशना कर दी कि ये पूरी जागीर इनको दिमगा और गोविंद रानाडेजी जो थे वहाँ पर उन्होंने घोशनाई की बड़े बड़े लोगोंने घोशनाई की तल्पदेजी का ये कहना था कि मैं ऐसे कई विमान बना सकता हूँ मुझे पैसे की कुछ जरूरत है आर्थिक रूप से मेरी अच्छी इस्थती नहीं है तो लोगोंने इतना पैसा इकठा करने की गोशना की कि आगे तो उनको कोई जरूरत नहीं थी लेकिन तब ही उनके साथ एक धोका हुआ धोका क्या हुआ अंग्रेजों की एक कंपनी थी उसका नाम था रैली ब्रदर्स करके वो आई उनके पास तल्पदेजी के पास और तल्पदेजी को कहा कि ये जो विमान आपने बनाया है इसका ड्रॉइंग हमें दे दीजे तल्पदेजी ने कहा कि उसका कारण बताईए तो उन्होंने कहा कि हम आपकी मदद करना चाहते हैं आपने ये जो आविशकार किया है इसको सारी दुनिया के सामने लाना चाहते हैं आपके पास पैसे की बहुत कमी है हमारी कमपनी काफी पैसा इस काम में लगा सकती है लिहाजा हमारे साथ आप समझोता कर लीजे और इस विमान की डिजाइन दे दीजे तल पते जी भोले बाले सीधे साधे आदमी मान गए और कमपनी के साथ उन्होंने एक समझोता कर लिया उस समझधे में रैली ब्रोडर्स जो कमपनी थी इसने क्या किया पूरा विमान का मॉडल उन से ले लिया और ड्रॉइंग ले ली डिजाइन ले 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 और उसको लेकर ये कमपनी लंदन चली गए और लंदन के बाद उस समझधे को वो कमपनी भूल गई और वही ड्रॉइंग और वही डिजाइन फिर अम्रीका पहुँच गई फिर अम्रीका में राइट ब्रदर्स के हाथ में आ गई फिर राइट ब्रदर्स ने वो बिबान बना के अपने नام से सुवारी दुनिया में रिजिस्टर करा लिया और तलप तल्पदे जी की गलती क्या थी? उनको चाला की नहीं आती थी ग्यान तो बहुत था उनके पास ये भारत वाली सबसे बड़ी जो समस्या मुझे समझ में आई है 12-15 साल में कि हमको सब ग्यान आता है सब तकनी की आती है सब आता चाला की नहीं आती एक वो गाना है ना सब कुछ सीखा हमने ना सीखी होशे आरी ये भारत वासियों पर फिट है बिल्कुल और ये अंग्रेजों को और अमरीकियों को कुछ नहीं आता सिर्फ चाला की आती है उनके पास ना ग्यान है ना उनके पास कोई आधार है उनको एक ही चीज आती है चाला की और चाला की में वो नंबर वन है किसी का दुनिया में कुछ भी नया मिले उसकी चाला की करके अपने पास ले लो और अपने नाम से उसको प्रकाशित कर लो ये हुआ शिवकर बापुजी तलपदे ने 1895 में बनाया हुआ विमान सारी दुनिया के सामने अब ये गोशित करता है कि विमान सबसे पहले अमरीकी ब्रदर्स राइट ब्रदर्स ने बनाया 1903 में बनाया 17 दिसंबर को दिखा उससे कई साल पहले अगर आप साल ही जोड़ेंगे तो कम से कम 8 साल पहले भारत में विमान बन चुका था और सारे देश के सामने वो दिखाया जा चुका था अब हमें इस बात के लिए लड़ाई करनी है अमरीकियों से और यूरोपियन लोगों से कि ये तो हमारे नाम ही दर्ज होना चाहिए और रेली ब्रदर्स कंपनी ने जो बेइमानी और बदमाशी की थी समझोते के बाद उसका उस कंपनी को हरजाना देना चाहिए क्योंकि समझोता करने के बाद बेइमानी की थी हम भारतवासी कुछ इसी तरह की चीजों में पीछे रह गए वरना हम दुनिया में आज अगर थोड़ी चाला की हमने सीखी होती थोड़ी होशियारी हमको आ रही होती तो ये विमान बनाने का श्रेत तलपदे जी के नाम ही रहता ये रेली ब्रदर्स की चोरी और फिर राइट ब्रदर्स तक उसका पहुँचना ये नहीं हो पाती और बाद में तलपदे जी मरत्यू हो गई और उनकी मरत्यू के बाद सारी कहानी खतम हो गई उनकी तो मरत्यू के बारे में भी शंका है उनकी हत्या की गई और धर्ज कर दिया गया कि उनकी मरत्यू हो गई और ऐसे व्यक्ति की हत्या करना बहुत स्वाभाविक है जिसके नाम दुनिया में इतना बड़ा आविशकार होने की संभावना हो बहुत स्वाभाविक है तो अगर हम फिर से वो पुराने दस्तावेज ढूनें खोलें और फाइल को फिर से देखें तो पता चल जाएगा और दूद का दूद पानी का पानी सारा सच दुनिया के सामने आ जाए हम चाहते हैं कि भारत स्वाभिमान इस काम को अपने हाथ में ले और तल्पदे जी की हत्या की जांच हो फिर से और उनके दौरा किये गए आविशकार को सारी दुनिया में माननिता मिले कि राइट ब्रदर से आठ साल पहले किसी भारतवासी ने विमान बनाया और सारी दुनिया में उड़ाया और एक दो छोटी बातें बताता हूँ हमने जो दुनिया को दी है मैं थोड़ा खगोल शास्त्र के विशह में आप से बात करना चाहता हूँ हम खगोल शास्त्र के बारे में कोई भी ग्यान जैसे सौर मंडल है, सूरज है, प्रत्वी है सूर के बहुत सारे ग्रहे है, ग्रहों के बहुत सारे उपग्रहे है इन सब के बारे में जो भी ग्यान पाते हैं या हमने जो पढ़ा है बच्पन से तो दो ही नाम हम जानते हैं एक तो कौपर निकस और दूसरा गेली लियो प्रत्वी है, सूरी है, प्रत्वी और सूरी के बीच में कोई दूरी है प्रत्वी और सूरी के बीच में कोई आकरशन है प्रत्वी और सूरी के अलावा दूसरे ग्रहों के आपस के कोई आकरशन है ये सारा ग्यान हम दो ही लोगों के नाम से पढ़ते हैं आपको याद होगा एक तो कौपर निकस दूसरा गह ले लियो कौपर निकस के ग्यान के आदार पर हम पढ़ते हैं प्रत्वी सूरी के चारों तरफ चक्कर लगाती है प्रत्वी अपनी धुरी पर भी गूमती है सूरी के चारों तरफ भी गूमती है अपनी धुरी पर गूमने से ये होता है सूरी के चारों तरफ गूमने से होता ये सब बच्पन से हम पढ़ते आए कौपर निकस के नाम से या तो गैली लियो के नाम से अभी पता चल रहा है वो ये कि कौपर निकस और गैली लियो तो पैदा भी नहीं हुए थे उसके हजारों साल पहले ये ग्यान और ये सूतर और ये सिद्दान भारत के सामने प्रस्तुत किये थे एक महान व्यक्ति उनका नाम था महरशी आरेबट उन्होंने सबसे पहले दुनिया को बताया कि ये सौर मंडल में सूरज इस्थित है और इस्थिर है प्रत्वी जो है इस्थिर नहीं है वो घूम रही है सूरज के चारों तरफ और वो अपने अक्ष पर भी घूम रही है ये सबसे पहले महरशी आरेबट ने सारी दुनिया को बता उसके बाद उन्होंने जो सूत्र दिये उन सूत्रों के आधार पर प्रत्वी और सूरी के बीच की दूरी निकाली गई और आप हैरान हो जाएंगे महरशी आरेबट ने जो दूरी निकाल के दे दी वो दूरी को आज तक दुनिया का कोई खगोल शास्त्री चुनोती नहीं दे पाया आज तक नहीं दे पाया जितनी दूरी उन्होंने बता दी उतनी ही दूरी आज के वेग्यानिक बताते हैं प्रत्वी और सूरी के बीच के और तीसरी महत्त की बात महरशी आरेबट ने जो सारी दुनिया को बताई वो ये कि सूरे जो है ये निरापत नहीं है इसमें बहुत सारे काले धब्बे है और ये काले धब्बे की जो थूरी है इसको स्टीफन हॉकिंग्स नाम के एक आदुनिक वेग्यानिक ने अपने नाम से लिखवा लिया है और वर्ड पेटेंट ले लिया है ब्लैक होल थूरी आप में से कुछ लोग अगर थोड़ा फिजिक्स पढ़े होंगे तो आपने पढ़ाओगा ब्लैक होल थूरी ये ब्लैक होल थूरी को सारी दुनिया मानती है स्टीफन हॉकिंग्स की खोज है ब्लैक होल्स थूरी लेकिन महरशी आरेबट्र ने स्टीफन ओकिंग्स के जनम से हजारों साल पहले बता दिया कि सूरज निरापद नहीं है इसमें ब्लैक होल्स हैं काले विवर हैं और वही उसके जीवन का कारण है इसके बाद और एक महत्यों की बाद जो सारी दुनिया में महरशी आरेबट्र ने बताई जिसको दूसरे लोग अपने नाम से प्रकाशित करते रहे हैं वो ये कि हमारा जो सूरे है और सूरे के साथ दूसरे ग्रहों की जो इस्थती है तो सारे ग्रह सूरिके प्रकाश से प्रकाशित है, दूसरे ग्रहों के पास अपना कोई प्रकाश नहीं है, सूरिके प्रकाश से ही वो सब प्रकाशित हैं, वो चाहे शनी हो, चाहे बुद्ध हो, चाहे शुक्र हो, चाहे चंद्रमा हो, चाहे मंगल हो, ये सब सूरिके प्रका से हजारों साल पहले कोई दुर्बीन बनाई होगी तब ही ये बता सकते नहीं तो सवाल ही नहीं महरशी आरिबट्ट ने बताया कि शनी के पांच उपग्रे हैं पूरी दुनिया को पता चला उसके बाद थोड़े दिन में उन्होंने अपनी कही हुई बात को संशोदित किया और कहा कि नहीं शनी के साथ उपग्रे हैं पांच नहीं है साथ है और गिन कर बताए उन्होंने और आपको मैं बताना चाहता हूँ ये गर्व की बात कि महरशी आरिबट्ट ने हजारों साल पहले जो कह दिया कि शनी के साथ उपग्रे है आज के वैज्यानिक आठवा उपग्रे नहीं खोज पाए अभी तक शनी का वो साथ पर यठके हो और शायद खोज भी नहीं पाएंगे क्योंकि आठवा उपग्रे है ही नहीं होता तो वो खुदी बता के चले गए अब मैं आपके ध्यान को आकरशित करना चाहता हूँ कि शनी के साथ उपग्रे को खोज लेना कैसे संबव है बिना दुर्वीन के तो सवाल ही नहीं उठता हो ही नहीं सकता इसका माने बहुत साफ है कि महर्शी आरे भट्ट ने दुनिया की सबसे पहली दुर्वीन बनाई होगी और उससे देखकर ये बताया होगा और सारी दुनिया में दुर्वीन बनाना लोगों ने उसकी नकल करके सीखा हो महर्शी आरे भट्ट ने एक पुस्तक लिखी है बड़ी पुस्तक है ब्रहत सहिता उसका नाम है और एक दूसरी पुस्तक है आरे भट्ट सहिता उसका नाम है इन दोनों पुस्तकों में सैकणों नहीं हजारों हजारों सूत्र है सूरज के बारे में चंद्रमा के बारे में और दूसरे ग्रहों के सूरज के अंतर संबंदों के बारे और आप जानते हैं सबसे पहले दुनिया में ग्रहन के बारे में चंद्र ग्रहन होगा सूरी ग्रहन होगा इस थिती को होगा इस दिनांग को होगा इस साल में पड़ेगा ये सारे के सारे ठीक ठीक गणना है सबसे पहले शुरू किया महरशी आरिवट्ट ने शुरू महरशी आरिवट्ट की शुरू की गई गड़ना है चंदर ग्रहन की सूरी ग्रहन की हज़ारों साल भी बिलकुल सच साबित होी और उसके आधार पर पंचांग विक्सित हुआ और आपको एक और गहरी बात बताना चाहता हूं महरशी आरिवटे के बारे में कि उन्होंने सूरच का प्रत्वी का दूसरे ग्रहों का जब अध्यन किया बारी की से गहराई से और उन्होंने देखा कि प्रत्वी अपनी धुरी पे भी गूम रही है और सूरी के चारों तरफ भी गूम रही है तो प्रत्वी की अपनी धुरी पर गूमने से दिखा है और दिन रात हो रहे हैं तो दिन कितने घंटे का हो रहा है रात कितने घंटे की हो रही है और बारी की से करते करते उन्होंने साथ दिन निर्धारित कर दिये और वो साथ दिन है रविवार, सोमवार, मंगलबार, बुदवार, प्रहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार ये जो साथ दिन महर्शी आरिबट्टों ने हजारों साल पहले निश्चित कर दिये सारी दुनिया अभी तक आठवा दिन नहीं खोज पाई है जो साथ उन्होंने हजारों साल पहले कह दिये वही साथ दिन पूरी दुनिया इस्तेमाल कर रहे है और आपको हरणी होनी चाहिए ये जानकर कि कोई Christian है तो, कोई Muslimान है तो, कोई Yehudi है तो, कोई Bodd है तो, कोई Parsi है तो, कोई Hindu है तो, या किसी भी संप्रदाय का है, वो इनी सात दिनों को मानता है रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुदवार, बसतवार, शुक्रवार, शनिवार बस अंतर इतना है कि उसको अपनी अपनी भाशा में उन्होंने भाशांतर कर लिया है अंग्रेजों ने रविवार का संडे कर दिया सोमवार का मंडे कर दिया मंगलवार का ट्यूस डे कर दिया बुदवार का वेडनेस डे कर दिया गुरुवार का थेस डे कर दिया शुक्रवार का फ्राइडे कर दिया शनीवार का सेटर डे बस इतना ही किया है भाशांतर ही किया है बाकी कोई मूल बदलाव अंग्रेज नहीं कर पाए और अंग्रेजों के आगे पीछे की सब्विताओं ने भी उसको वैसे का वैसे ही स्विकार किया यूनान की पूरी सब्विता ने यही स्विकार किया रवी सोम मंगल बुद्ध शुक्रशनी ही है और ये भारत की देन है सारी दुनिया की सब्विताओं को जिसमें वो एक कदम भी आगे हमसे बढ़ नहीं पाए है जितना हमने खोज के बता दिया वहीं पर पूरी दुनिया रुकी हुई है अभी तब बहुत बड़ा योगदान है महरशी आरे भट का इस खगोल शास्तर की दुनिया और एक दो छोटी बातें बताता हूँ कि महरशी आरे भट का एक और बहुत बड़ा योगदान है सारी दुनिया के लिए गनित का गनित के बारे में दो तीन रोचक तथ्थे मैं आपको कहना चाता हूँ गनित में जो त्रिकौन मिती होती है न आपने तो पढ़ा होगा बच्पन में हम लोग अंगरे जी में उसको ट्रिगनोमेट्री कहते हैं यह जो ट्रिकौन मिती है यह यह महरशी आरे भट की खोज है उन्होंने सबसे पहले त्रिकॉन मिती दिया है पूरी दुनिया को जानने समझने और सीखने के लिए और आप जानते हैं इसी त्रिकॉन मिती को आधार बनाकर दुनिया में सारा निर्मान कारे चलता है त्रिकोन मिती अगर आप जानते नहीं है तो आप किसी भी निर्मान कारी में लग नहीं सकते तो सारी दुनिया के निर्मान कारी का आधार और प्रश्ट भूमी महर्शी आरिभट की देन है त्रिकोन मिती जो उन्होंने समझाई सारी दुनिया गनित में त्रिकोन मिती का आविशकार भारत में हुआ है फिर इसी तरह एक महान महरशी हुए भासकराचारी उन्होंने गनित की सबसे पहली पुस्तक लिखी लीलावती जिसका नाम है लीलावती जो थी वो महरशी भासकराचारी की बेटी थी तो अपने बेटी के नाम पर बेटी को जो वो सिखाते थे गणित में वही सब उन्होंने लिखा पुस्तक में और लीलावती के बारे में कहा जाता है कि वो इतनी कुशागर बुद्धी थी इतना तीवर बुद्धी वो बेटी थी कि पेड़ के पत्ते गिन सकती थी और जब भी उसको पेड़ के पत्ते गिनने के लिए कहा गया तो वास्तम में उतने ही पत्ते निकलते थे जितने होते थे और उसको कहा जाता था कि तुमारी बुद्धी बहुत तेज चलती है तो कहती थी वो पिता जी की क्रपा है उन्होंने मुझे गनित सिखाया पेड के पत्ते गिलने ना कोई आसान काम नहीं है ये कुछ ऐसा ही काम है कि आस्मान में तारे गिलने ना और लीलावती इसमें सिद्धस थी उस लीलावती के नाम से पुस्तक प्रकाशित हुई महर्शी भाषकराचारी की गनित की पहली पुस्तक और सारी दुनिया ने उस पुस्तक को आधार बनाकर अपने हां गनित का कोर्स बनाया है सिलेवस बनाया है आपको हैरानी होगी जानकर दुनिया के बहुत सारे देशों ने अपने गणित का सलेवस लीलावती के आधार पुबन है ऐसे ही एक महान हमारे देश में गणतक ये हुए उनका नाम था महर्शी ब्रह्मुगुप्त इन्हों ने सारी दुनिया को सबसे पहले सिखाया जोड़ना, घटाना, गुणा करना और भाग करना ये अंकगणित का जो चार हिस्सा है जोड़, घटाना, भाग और गुणा ये सबसे पहले महर्शी ब्रह्मुगुप्त ने पूरी दुनिया को सिखाया और इसके लिए उन्होंने शास्त्र निर्मान किया और महर्शी ब्रह्मुगुप्त के ही नाम ये खोज है कि वर्ग करना, और वर्ग मूल करना घण करना, घण मूल करना ये भी उन्होंने सबसे पहले सूत्र दिया दुनिया को सीखने के लिए और जो बीजगणित हम पढ़ते हैं जिसको हम आजकल अलजबरा कहने लगे हैं ये अलजबरा पूरा का पूरा महर्शी ब्रह्मुगुप्त की देन है हमारा आजका अलजबरा और उसका सलेवस महर्शी ब्रह्मुप्त के लिखे हुए पुस्तकों पर आधारित है सारा कसर इसी तरह से एक प्रमे होती है एक थियोरम है वो हम लोग पढ़ते हैं बच्पन में नौवी दस्वी कक्षा से लेके बारवी तक हम उसका इस्तेमाल करते हैं वो थियोरम को पाइथागोरस थियोरम कहते हैं पाइथागोरस का जन्म हुआ ईसा से आठ शताबदी पहले और ईसा के पंद्रवी शताबदी पहले के भारत के गुरकुलों के रिकॉर्ड्स बताते हैं कि पाइथागोरस हमारे हाँ था हम उसको बोधायन प्रमे के रूप में पढ़ते थे बोधायन एक महर्शी हुए उनके नाम से वो प्रमे पढ़ाई जाती थी भारत में ईसा के जन्म के पंद्रे शताबदी पहले माने आज से लगबग साड़े तीन हजार साल पहले वो प्रमे भारत में पढ़ाई जाती थी बोधायन प्रमे के नाम से और वो प्रमे क्या है कर्ण का वर्ग बरावर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग हिंदी में कहते हैं न हाइपोटिनियूस का स्क्वाइर पर्पेंडिकुलर और बेस के स्क्वाइर के एडिशन के बरावर तो करन का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग ये जो हम पढ़ते हैं ये सबसे पहले बोधायन महर्शी की देन है जिसके आधार पर सारी दुनिया ने सीखा पाइथा गोरस ने बेहिमानी करके और चाला की करके इसको अपने नाम से प्रकाशित करवा लिया और वो आज तक सारी दुनिया इसी ब्रह्म में जी रही इसी तरह से मैथमेटिक्स में, मौडर्न मैथमेटिक्स में एक थियोरम इस्तेमाल होती है binomial theorem अगर थोड़ा गणित आपने उच्छिस्तर का पढ़ा होगा तो आपको तुरंत ये नाम ध्यान में आएगा binomial theorem जो दुपद प्रमे है वो सारी दुनिया को सबसे पहले भारत ने दिये और ये binomial theorem भी महर्शी आरे भट की देन है सारी दुनिया और इसी तरह से हमारे भारत में एक विशे चलता है गणित में जिसको modern mathematics के नाम से आजकल कहने लगे हैं calculus और उसके दो हिस्से हैं integral calculus differential calculus ये integral calculus सबसे पहले भारत में लाया जिस महर्शी ने उनका नाम था मादवा चारे और differential calculus पूरी दुनिया को सिखाया जिन महर्शी ने उनका नाम था भासकराचारी differential calculus का आज का पूरा syllabus भासकराचारी जी की पुस्तक को सामने रख लो तो समझ में आ जाता है और मादवाचारी जी की जो गणित की पुस्तक है उसको पढ़कर differential वो integral calculus पढ़ो बिल्कुल साफ समझ में आ जाता है और गणित में सबसे ज़्यादा शोद दुनिया में हुआ है तो वो भारत में हुआ है भारत के बाद दूसरे नमबर पर सबसे बड़े गणित अग्ये माने जाते हैं दुनिया में वो french लोग है फ्रांसी सी लोग इस बात को स्विकार करते हैं कि गणित अगर हमने सीखा है और दुनिया ने सीखा है तो वो भारत से सीखा है और गणित की जो मूल बात है शून एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो जिसको हम number system कहते हैं ये सारी दुनिया को भारत की देने और आपने मेरे व्याख्यान के पहले वो जो गीत सुना जब zero दिया मेरे भारत ने वो सच है सारी दुनिया को शून ने फिर एक फिर दो फिर नो तक की गिंती हमने सिखाई और जो गिंती सिखाएगा वही गनित बनाएगा गनित तो उसी को आएगा जिसको गिंती आएगी जिनोंने गिंती गिनी है और जिनोंने गिंती पड़ी है वही गनित बना सकते हैं और गनित सिखा सकते हैं तो भारत ने सारी दुनिया को गिंती दी है गनित दिया है, गनित के सूत्र दिये है और कुछ गनित के सूत्रों के बारे में तो आप सब जानते है बैदिक गनित का नाम आपने सुना है, बैदिक गनित के सूत्र, सत्र सूत्र है इन सूत्रों को जो सीख लेगा, वो गनित का इतना बड़ा पंडित हो जाएगा कि calculator से ज़्यादा तेज calculation वो कर पाए कुछ भारतवासी सारी दुनिया में अपना चमतकार दिखाते रहते हैं गणित का एक बहन जी है एक माता जी है नाम नहीं लेना चाहता उनका आप सब समझ जाएंगे एक मिनिट में वो पूरी दुनिया में प्रवास करती है और बड़े-बड़े शो करती है लाखों रुपई वो शो के वो लेती है एक-एक व्यक्ति उस शो में जाए तो हजारों रुपई की टिकेट खरीदता है डॉलर्स में खरीदता है और वो माता जी सब को यही बताती है गनित के सूत्र और चमतकारिक तरीके से बताती है दसंक का कुछ संख्या लिख दो और दसंक की एक संख्या लिख दो दोनों का गुणा कर दो कैल्कुलेटर जितनी देर में बताएगा वो माता जी उसके पहले बता देती है और लाखों डॉलर बरसते हैं उनके उपर वो कुछ भी नहीं है वैदिक मैथमेटिक्स के सूत्र है कोई सीख लेगा तो वो बता देगा उसमें कौन सी खास बात और उनके वारे में अखवारों में बड़ा बड़ा विज्यापन आता है जिनका दिमाग कम्प्यूटर से ज़्यादा तेज चलता है जिनके गणित की गणनाए कम्प्यूटर से ज़्यादा तेज है ऐसी माता जी का व्याख्यान सुनने आईए या दर्शन करने आईए मैं सोचता हूँ कि ऐसी तो सभी माताएं हो सकती है सभी बहने हो सकती है सभी भाई हो सकते है बस मैं दिक गणित के वो 17 सूत्र सीखने की देर है और वो सूत्र अगर आपको सीखने हो तो पुस्तके उसकी बाजार में उपलब्द है मेरी आपको एक विनम्बर प्राथना है वो ये कि आपके गर में छोटे-छोटे बच्चे हैं उनको वो सूत्र जरूर सिखा दीजे गणित उनको रोचक हो जाएगा हमारे देश के बच्चों को गणित में ही सबसे ज़्यादा बोरियत आती है क्योंकि आज जो हम गणित सीखते और सिखाते हैं वो अंग्रेजों के तरीके से सीखते हैं और अंग्रेजों के तरीके से सिखाते हैं उसमें रस बिलकुल नहीं है लेकिन यह जो वैदिक गणित लिखा गया है इसको सीखने में इतना रस है कि आप 90 साल के भी हो जाएं तो भी आप वैसे ही सीखेंगे जैसे 15-17 साल के बच्चे सीखते हैं हमारे भारत में सिक्षा के बारे में जो सबसे गहरी बात है कि सिक्षा को रस्पून बना के सिखाना हस्ते हस्ते सिखा देना खेलते खेलते सिखा देना गाना गाते गाते सिखा देना गीत गाते गाते सिखा देना दुनिया में कहीं नहीं है यह तो वैदिक गणित के सूत्रों को आप सीखें बहुत अच्छा हो नहीं तो अपने बच्चों को जरूर सिखाएं पुस्तकें बाजार में उपलब्द हैं उनसे आप आसानी से कर सकते और मेरा तो कहना है कि आप सीखकर दूसरों को सिखाने का अव्यान चला सकते है कम से कम ये जो तिलिस्म बना हुआ है दो तीन लोगों के नाम पर कि वो गणना करते हैं कम्पीटर से ज़्यादा तेज मैं चाहता हूँ भारत स्वाविमान का हर कारी करता वो भाईयो या बहन कम्पीटर से तेज गणना कर सकता है अगर वैदिक गणित के ये सूतर सीखें एक दो बात और कहना चाहता हूँ हम भारतवासियों ने दुनिया को और क्या-क्या दिया है सारी दुनिया को सबसे पहले बरफ बनाना हमने सिखाया अद्बुत देश है ये भारत यहां बरफ सबसे कम है लेकिन बरफ बनाना सबसे ज़्यादा हमी जानते है भारत में बरफ जहां है न वो कुल मिलाके दो-चार राज्ये है एक तो जम्मू काश्मीर है एक तो हिमाचल प्रदेश है एक तो हमारा ये उत्तरा खंड है और थोड़ा बहुत उत्तर पूर्व के कुछ परदेश है छोटे जहां पर बरफ गिरती है ये बरफ प्रकर्ती की बनाई हुई है लेकिन हम भारतवासी इस बात का गर्व कर सकते है कि मनश्य की बनाई हुई सबसे पहली बरफ हमने दी है दुनिया को और उसकी तकनी की भी हमने बताई है पूरी दुनिया हमारे देश में एक महान राजा हुआ उसका नाम था हर्श वर्धन हर्श वर्धन के बारे में आप सबने पढ़ा है सुना है जानकर यह आपको होगी हर्श वर्धन की दो तीन बाते मैं आप से कहना चाहता हूँ पहली बात यह है कि वो वैग्यानिक था और राजा हुआ सबसे बड़ी बात उसके बारे में जो दुनिया नहीं जानती वो यह कि वो खाली राजा नहीं था वो वैग्यानिक था और राजा हुआ और चक्रवर्ती समराठ हुआ चक्रवर्ती समराठ का मतलब आप समझते है भारत में चक्रवर्ती समराठ कौन हो सकता है जो एक गाउं का राजा होता है उसको हमारे देश में कहा जाता है सरपंच जो दस गाओं का राजा होता है उसको कहा जाता है नायक जो सौ गाओं का राजा होता है उसको कहते है सामन जो हजार गाओं का राजा होता है उसको कहते है राजा फिर दस हजार गाओं का जो हो जाए राजा वो महाराजा फिर एक लाग गाओं का जो हो जाए वो समराठ और साथ लाग गाओं का जो राजा हो वो चक्रवरती समराठ और भारत में लगबग साथ लाग ही गाओं रहे तो हर्शवर्दन चक्रवरती समराठ था माने पूरे भारत का राजा था एक बात वहिग्यानिक था दूसरी बात और विग्यान की किस बहाशा में उसको दक्षटा थी कैमिस्ट्री में रसाइन शासर का बहुत बड़ा ग्याता था जब वो राजा बना उसकी बेटी बीमार हो गई और उसको बहुत तेज बुखार आया तो पहली बार उसने अपनी बेटी का बुखार उतारने के लिए बरफ बनवाई और उसका इस्तेमाल किया हर्ष चरित्रम करके एक पुस्तक लिखी गई हर्ष वर्धन के बारे और हर्ष चरित्रम में इसका विस्तार से वर्णन है कि राजा हर्षवर्दन अपनी बेटी का बुखार ठीक करने के लिए बर्फ का इस्तेमाल कर रहा है और वो बर्फ बनाने की पूरी तक्निकी है और राजा हर्षवर्दन का जो समय है ना वो छटवी शताबदी का है माने आज से लगबग पंद्रे सो साल पहले चौदे सो साड़े चौदे सो साल पहले अंग्रेजों के यहां बर्फ पढ़ती है अमरीकियों के यहां बर्फ पढ़ती है फ्रांस में बर्फ पढ़ती है जर्मनी में बरफ पड़ती है लेकिन वो बरफ बनाना अठारवी शताबदी तक नहीं जानते थे जिनके आप बरफ पड़ती है वो बरफ बनाना नहीं जानते थे बरफ बनाने के लिए पानी को एक विशेश तापमान पे रखना पड़ता है और एक विशेस दबाव उसको देना पड़ता है एटमोस्फेरिक प्रेशर और टेम्परेचर दोनों को कंट्रोल करके ही बरफ बन सकती है बहुत जटिल प्रक्रिया है आसान काम नहीं है ये लेकिन हर्श वर्धन को ये मालूम था और उसने बर्फ बनाना और बनवाना अपने राज्य में शुरू किया था उस समय से भारत में बर्फ बनाने की परंपरा है बर्फ हमारे यां बगवान के दोरा बहुत कम दी गई है लेकिन बनाना हमको दुनिया में सबसे पहले आया अब हमको ये इस्थापित कराना भी बाकी है कि सबसे पहले बर्फ भारत में बनी अंग्रेज लोग बताते हैं कि उन्होंने सबसे पहले बर्फ अठारवी शताबदी में बनाई हमने उनसे हजार साल पहले बर्फ बनाई सारी दुनिया को ये बर्फ बनाने की टेकनोलोजी हमने दी है कागज बनाना पूरी दुनिया को भारत ने सिखाया कागज बनाना सबसे पहले भारत में शुरू हुआ हमारे भारत में एक घास होती है उसको सन कहते है और एक घास होती है उसको मूझ कहते है गाओं के लोग हैं उनको तो ये दोनों शब्दच्छे से समझ में आएंगे एक सन होती है और एक मूज होती है मूज जो है ना बहुत तीकी होती है उंगली को काट सकती है और खुन निकाल सकती है सन वाली घास जो होती है वो थोड़ी नरम होती है उंगली को काटती वाटती नहीं और भारत के हर गाउं में इफरात में होती है और फोकट में होती है पूरवी भारत और मद्ध भारत में तो हर गाउं में होती है बंगाल में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में, जारखंड में, उड़ी सामें, आसाम में कोई गाओं नहीं जहां सन ना हो मूझ ना हो तो जिन इलाके में सन और मूझ सबसे ज़्यादा होती रही है इसी इलाके में सबसे पहले कागज बनना शुरू हुआ वो सन की घास से और मूझ की घास से हमने सबसे पहले कागज बनाया और सबसे पहला कागज बना के दुनिया को हमने दिया और वो कागज बनाने की तक्नीक आज से 2000 साल पुरानी और चीन के जो दस्तावेज है वहां से ये बात मुझे पता चली चीनियों के दस्तावेजों में ये लिखा हुआ है कि उन्होंने जो कागज बनाना सीखा वो भारत से सीखा तो उन्होंने जो कागज बनाना सीखा वो भारत से यहां से सीखा सन और मूझ की रस्ती से इसी तरह से दुनिया में सबसे पहली बैटरी बैटरी समस्ते है ड्राई सेल अंग्रेजी मैं कहूँ तो शायद जल्दी समझ में ड्राइ सेल बैटरी सबसे पहले भारत में बनी और ड्राइ सेल बनाने की जो विधी है न जो आदुनिक विज्यान ने भी सुईकार कर रखी है वो महर्शी अगत्स से द्वारा दी गई विधी है महर्शी अगत्स ने सबसे पहली ड्राइ सेल बनाई थी और उसका विस्तार से उनका वरिनन है अगत्स सहिता में पूरा ड्राइ सेल बनाने की टेकनालोजी पूरी तकनीक उनोंने दी है और हम में से कई लोगों ने उस तकनीक से बना के देखा है और ड्राई सेल बनता है और हजारों वर्ष पहले की वो तक्निक है इसका माने क्या हुआ जो देश के वेग्यानिक और महर्शी ड्राई सेल बनाना जानते हो वो विद्यूत के बारे में भी जानते होंगे इलेक्ट सिटी के बारे में भी जानते होंगे current के बारे में भी जानते होंगे क्योंकि dry cell ये ही करता है current के flow के लिए ही हम उसका उप्योग करते हैं ये अलग बात है कि वो direct current है और आज की दुनिया में हम जो इस्तेमाल करते हैं वो alternative current है लेकिन direct current का सबसे पहले जानकारी दुनिया को हुई तो वो भारत में महर्शी अगच्स कोई है इसी तरह से दुनिया में सबसे पहला सिक्का coin जिसको हम कहते हैं वो भारत में बनाया और सारी दुनिया को सिक्का बनाना सिखाया ये जो सिंदु घाटी की सब्बिता का अगर आप इतिहास पढ़ेंगे तो आज से तीन सारे थिन हज़ास साल पहले का इतिहास है उसमें सिक्के बनाने का बहुत विस्तार से वरनन है और सिक्के की डहलाई करने के लिए बहुत सारी फेक्टरियों की जान करी इसी तरह से जस्ता बनाना जिंक सारी दुनिया को भारत में सिखाया जिंक बनाना हम से पहले कोई नहीं जानता था कि जस्ता कैसे बनता जिंक कैसे बनता और तेरवी शताबदी में भारत में एक पुस्तक लिखी गई उसका नाम था रस्रत्न समुच्च उस पुस्तक में जिंक बनाने का बहुत विस्तार से वरनन पारा बनाना सारी दुनिया को हमने सिखा है मरकरी जो सबसे मुश्किल है सबसे जटिल है वो पारा बनाने का चरक सहिता में बहुत विस्तार से वरनन है और रसरत में समुच्चे में भी बहुत विस्तार से वरनन और एक बहुत रोचक जानकारी दुनिया में सबसे पहले बारूद बना वो भारत में बस इस्तेमाल उसका हुआ फुलजड़ी चलाने है ये रोचक बात है हमने बारूद बनाया सबसे पहले लेकिन उसका बम नहीं बनाया उसकी फुलजड़ी बनाई क्यों मारना नहीं है न हम तो अहिंसा वाले लोग है न बारूद से मार भी सकते हैं बम बना के किसी को ब्लास्ट कर सकते हैं लेकिन वही बारूद फुलजडी भी बनाता है वही बारूद वो चकरी भी बनाता है और वही बारूद से अनार बनता है तो हमने बारूद बनाया अनार के लिए, फुल जड़ी के लिए, चकरी के लिए, हमने बारूद नहीं बनाया, बम के लिए और दुनिया ने हमसे बारूद बनाना सीख लिया, तो उन्होंने फुल जड़ी नहीं बनाई, उन्होंने बम बनाया और दुरुभागेज है फिर हमको ही मारने के काम में उसको लाया और एक दो रोचक बाते कहता हूँ दुनिया का सबसे पहला करशी की बात थोड़ी कर लेता हूँ दुनिया में सबसे पहला जो उपकरण माना जाता है ना सबसे पहला उपकरण वो है पईया वील, चक्र ये भारत में बना वील का इन्वेंशन वील का आविशकार भारत में हुआ चक्र का आविशकार हमारे हां हुआ उस पईयों को हमने बेलगाडी में लगाया और बेलगाडी को चलाया दूसरों ने उस पईयों को हवाई जाज में लगाया उसमें चलाया, पईया तो एकी है, वो हुआई जाज में लगे या बेल गाडी में और फिर हमने दुनिया का सबसे पहला करशी उपकरन दिया, पूरी दुनिया को मालुम नहीं था उसके बारे में हल, खेत में जोतने वाल, एक फल वाला हल, दो फल वाला हल, तीन फल वाला हल, जिसको तिफारा कहते हैं, दुफारा कहते हैं, एक फारा कहते हैं, ये तीनों तरह के हल सबसे पहले भारत में बने और दुनिया ने हमसे खेती करना सीखा, हल चला कर, इसी तरह से हसिया है, हतोडा है, बेलचा है, खुर्पी है, खुर्पा है, पवित्र है सैक्डों किसम के करशी उपकरण सबसे पहले भारत में बने और सारी दुनिया में यहां से गए क्योंकि हजारों साल पहले क्रशी भारत से शुरू हुई और दूसरों ने फिर हमारी नकल करके क्रशी करना शुरू किया क्रशी में बीज बोने की एक खास पद्धिती होती है एक ही लाइन में बीज को बोना ये सारी विशेश पद्दिती मानी जाती है पूरी दुनिया में ये भारत नहीं दी है एक लाइन में बीच को बोना और पूरे खेत में कहीं से भी खड़े होकर देखो वो लाइन बिल्कुल सीधी दिखाई देगी उसके लिए उपकरन हमने बनाया जिसको अंग्रेजी में ड्रिल प्लाव कहते है वो ड्रिल पवित्र हम लोग कहते है वो सबसे पहले भारत में बना और सारी दुनिया ने उसकी नकल की आप जानते हैं आप मेंसे जो किसानी करते हैं कि धान का बीच पहले रोपा जाता है फिर पौधा थोड़ा बड़ा होता है उस पौधे को उखाड कर दूसरी जगे प्रत्यारोपित किया जाता है ये जो टेकनीक है वो पूरी दुनिया को भारत में सिखाई धान के बीच को एक जगे बोना फिर उसको जड़ सही तो खाड़ कर दूसरी ज़े के प्रत्यार उपित कर देना ताकि उत्पादन जादा मिले और खेत का नुकसान सबसे कम हो ये पूरी दुनिया को भारत में सिखाया धान लगाने की ये पद्दिती और सारी दुनिया में धान इसी तरीके से लगाया जाता है ये हिरानी की बात है दुनिया के 155 देश धान का उत्पादन करते हैं भारत की नकल करके इसी पद्दिती से वो धान का उत्पादन करते हैं और एक महत्तु की बात कि सारी दुनिया को जानवरों के मल मूतर से खाद और कीट नाशक बनाना सबसे पहले भारत ने सिखाए गाई के गोबर से, भैस के गोबर से, बैल के गोबर से, गाई के मूतर से, भैस के मूतर से क्या क्या कीट नाशक बन सकते हैं, कौन कौन सी खाद बन सकती है ये सारी दुनिया को भारत में सिखाई तो कृशी में बहुत कुछ हमने दिया, तक्नीकी में हमने बहुत कुछ दिया, विग्यान में हमने बहुत कुछ दिया, और हम पराविद्या में चले जाएं, तो उसमें तो सब कुछ हमी ने दिया है पूरी दुनिया को, अध्यात्म है धर्म है, संस्कृती है, सब्विता है भारत के बारे में एक रोचक जानकरी में देना चाहता हूँ आपको कि दुनिया के सारे धर्मों की जड़ भारत में है सारे धर्मों की जड़ भारत में है कोई देश ये नहीं कह सकता कि हमने ये धर्म अपने यहां से शुरू किया क्योंकि मूल बात हमारे पास है तो सभी धर्मों का प्रादुर्भाव हमारे सिक्षा में से हुआ होगा हमारी सब्विता संस्कृती में से हुआ होगा तो अगर पराविद्या में देखें प्रचंद भंडार है जो भारत ने दिया है इतना कुछ भारत ने दुनिया को दिया तो मैं आपसे बस एक ही निवेदन करना चाहता हूं अंत में कि आप आज के इस व्याक्षान के बाद अपने मन में कभी भी हीनता मताने दीजिए लगुता मताने दीजिए कोई आत्म गलानी मताने दीजिए अब गर्व से कहिए गौरव से कहिए कि विमान का आविशकार हमने किया बर्फ का आविशकार हमने किया स्टील का आविशकार हमने किया खगोल शास्तर का सारा ग्यान दुनिया को हमने दिया गनित में नंबर सिस्टम हमने दिया वर्ग मूल दिया घन मूल दिया वैदिक गनित के सूत्र दिये इतना कुछ दुनिया को हमने दे दिया है कि दुनिया हमारा सैक्डों बारा भार व्यक्त करे तो भी वो कम है हजारों बारा भार व्यक्त करे तो भी वो कम हमारे मन से अब ये हीन भावना निकल जानी चाहिए और आगे का एक कदम जो हमें उठाना है वो ये कि आज का व्याख्यान खाली व्याख्यान मात्र नहीं है भारत स्वाबिमान की मदद से हमें एक बहुत बड़ा विश्व व्यापि अभियान चलाना है अपनी खोज को अपने इन्वेंशन्स को दुनिया भर के सामने इस्थापित करने के लिए और पुरानी की गई गलती को ठीक करने के लिए जो एतिहासिक रूप से भूल हो गई आप सभी इस अभियान में लगेंगे मेरा विश्वास है अपने मन से हीन भावना निकालेंगे दूसरों के मन से भी निकालने का प्रयास करेंगे ईश्वर हमें जरूर मदद करेंगे ऐसी शुप कामनाओं के साथ बहुत आभार बहुत धन्यवाद दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिल लाइक कमेंट और शेयर करें और हां हमारा एंडरोइट एप डाउनलोड करना ना भूलें